स्वागत है आप सभी का learn and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और बच्चों, मतलब मैं आपको बता नहीं सकता कि हमारे वीडियोस पे कमेंट सेक्शन पे इस चैप्टर के बारे में कितनी डिमांड थी। मतलब मैं आप चलो यार देखो, यूट्यूब पे तो बच्चा मैसेज करेगा ही कि भाई ये वाला चैप्टर करा दो, वो वाला चैप्टर करा दो। <clears throat> लेकिन भाई साहब मैं इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट करूं, आप जाओ चेक कर लो, इंस्टाग्राम पे मैं अपने कोई खुद की फ़ोटो डाल लूं, मैं अपने अपने कोई बीवी के साथ फ़ोटो डाल लूं, मैं अपने घर की फैमिली के साथ कोई पोस्ट डाल दूं, मैं भाई साहब कोई स्टोरी अपलोड कर दूं, मैं स्टोरी पे दुनिया जहान की कोई घटिया से घटिया बात कर रहा हूँ, पढ़ाई से कोई लेना देना नहीं है उसका, वहाँ पे भी मैसेज आ रहे हैं, डीएम आ रहे हैं कि सर metals and non-metal करा दो। सच्चाई बताता हूँ आपको, झूठ नहीं बोलता। वैसे तो metals and non metal chapter हम लोग अभी नहीं करवाने वाले थे हाफ ईयरली एग्जाम्स के दौरान, क्योंकि हमें लगा कि अभी ये बहुत सारे बच्चों का नहीं आ रहा है, तो अभी रिवीजन पे फोकस करते हैं। पहले सैम्पल पेपर के बारे में बातें कर लेते हैं, सैम्पल पेपर डिस्कस कर लेते हैं, कुछ बातें कर लेते हैं कैसे पढ़ाई करें, और सिलेबस को रोक के थोड़ा पहले ये बातें कर लें, क्योंकि ये करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन metals and non-metals ने तो भाई साहब मतलब आग लगा रखी है। मतलब ये तो ये तो एक, जब कमेंट्स पढ़े इतने सारे तो समझ में आया कि यार नहीं, एक्चुअली में बच्चों को इस चैप्टर की शायद जेन्युइनली ज़रूरत होगी, क्योंकि अगर कोई बच्चा इंस्टाग्राम पे आ रहा है स्पेशल और फिर मैसेज कर रहा है, ढूंढ रहा है आपको, फ़ोटोज़ पे जाके कमेंट कर रहा है, पोस्ट पे जाके कमेंट कर रहा है, मैं साइंस एंड फन पे कोई वीडियो डाल रहा हूँ वहाँ जाके कमेंट कर रहा है, कम्युनिटी पोस्ट पे कमेंट आ रहे हैं, आप जाके चेक करना, मतलब ये सबसे ज़्यादा डिमांडेड चैप्टर था। तो इसी रिगार्डिंग हम इसका एक वन शॉट लेके आए हैं ताकि आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर लें। आप लोगों ने डिमांड की और हम आपको ना दे बच्चों, ऐसा हो नहीं सकता। ये चैनल और किसके लिए खोल रखा है? मैं खुद के लिए तो ये चैनल खोल के बैठा नहीं हूँ, मैं अपनी वीडियो डाल के खुद तो देखने बैठा ही नहीं हूँ। तो ऑब्वियस सी बात है आप लोगों के लिए चैनल खोला है। और आपको या आपको यकीन नहीं होगा, अगर मैं आपको अगेन पहले भी आपको गूगल पे दिखा चुका हूँ, अभी भी दिखा देता हूँ, मैं अपने फ़ोन में दिखा देता हूँ आपको। अभी फ़िलहाल जो टाइम हो रहा है रात के तीन बज रहे हैं। अगर आपको टाइम दिख रहा हो इसके अंदर तो रात के तीन बज रहे हैं, रात के तीन बज रहे हैं इस वक्त। मेरे बच्चे की फ़ोटो लगी हुई है इस पर। तीन बज के दो मिनट हो रहे हैं ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को, यानी रात के तीन बजे मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगेन कोई एहसान नहीं है, लेकिन मुझे इस चैप्टर को रिकॉर्ड करने के लिए टाइम नहीं मिल पा रहा था और टीम ने भी डिसाइड किया कि इसको वन शॉट में डालते हैं, तो टाइम नहीं मिल पा रहा था।
तो फाइनली टाइम निकाल रहे हैं और आपके लिए टाइम निकाल रहे हैं क्योंकि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं। 700 के सब्सक्राइबर इस चैनल पे होने वाले हैं, छोटी बात तो है नहीं। तो आप लोगों का इतना प्यार है तो उस बदले में हमने कहा कि यार थोड़ा सा ग्राइंड करते हैं और टाइम निकालते हैं रात को और इस चैप्टर को रिकॉर्ड करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ओ my God, technical Guruji vibes आ गए। चलिए, तो सबसे पहले तो metals and non non metal chapter में हम लोग क्या पढ़ने वाले, थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। दुनिया में नाइन्थ क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि दो प्रकार के सब्सटेंस होते हैं, प्योर सब्सटेंस और इम्प्योर सब्सटेंस। अब जो प्योर सब्सटेंस होते थे वो दो टाइप के होते थे, metals और non metals. Actually pure substance अगर मैं ऐसे क्लासीफाई करूं, इस तरीके से क्लासीफाई करूं पहले तो कि प्योर सब्सटेंस जो होते थे वो दो प्रकार के होते थे, एलिमेंट्स अगर ऐसे शुरुआत करें और कंपाउंड्स। एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। अब एलिमेंट्स जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते थे, अगर आपको शायद याद हो, metals, non metals, metals, non metals और मेटलॉइड्स। और कंपाउंड्स हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं, acids, bases and neutral substances, जिनको आप सॉल्ट्स भी कह सकते हो। तो ये ऐसी एक ओवरव्यू लेने वाली बात होती है कि इम्प्योर सब्सटेंस फिर अलग थे, मिक्सचर थे, कोलॉइड थे, सॉल्यूशन थे, सस्पेंशन थे, लेकिन प्योर सब्सटेंस दो प्रकार के होते थे, एलिमेंट और कंपाउंड। अब एलिमेंट हमारे पास तीन टाइप के होते थे, metals, Non-Metals और मेटलॉइड्स। और कंपाउंड हमारे पास तीन प्रकार के होते थे, एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट। अब एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट के ऊपर तो हम चैप्टर पढ़ चुके हैं पूरा, तो बचता है एलिमेंट्स के बारे में पढ़ना, जिसका नाम है metals, Non-Metals और मेटलॉइड्स। अब इस चैप्टर में हम मेटलॉइड के बारे में तो खैर ज़्यादा बात नहीं करने वाले, लेकिन मेन हमारी पढ़ाई रहेगी metals और Non-Metals के ऊपर। अब metals और नॉन मेटल चैप्टर को पढ़ने से पहले, इसको आगे शुरू करने से पहले, क्योंकि हम लोग इनकी फिजिकल, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ने वाले हैं, तो इनको शुरू करने से पहले आपको पता होना चाहिए, जब भी मैं बोलूँ मेटल तो आपके दिमाग में कुछ चीज़ें आनी चाहिए, क्योंकि जब तक मैं बोलूँ मेटल आपके दिमाग में कुछ ना आए तो आप पढ़ाई को ढंग से कर नहीं पाओगे, आप पढ़ाई को पढ़ नहीं पाओगे। जैसे कि फॉर एन एग्जांपल अगर मैं बोलूँ metals, तो metals बोलते ही दिमाग में क्या क्या चीज़ें आती हैं या आनी चाहिए। अगर मैं बोलूँ मेटल तो आपके दिमाग में आयरन आना चाहिए, आपके दिमाग में गोल्ड आना चाहिए, आपके दिमाग में सिल्वर आना चाहिए, कॉपर आना चाहिए, एल्यूमिनियम आना चाहिए, आपके दिमाग में ये सब आना चाहिए, ठीक है जी, क्योंकि देखो दिमाग में तो कुछ आना चाहिए तभी आप पढ़ाई कर पाओगे। वहीं पे अगर बात करें नॉन metals, तो नॉन metals बोलते ही अब बहुत सारे नॉन metals, पहली बात तो हमारी धरती पे ज़्यादातर हमारे पास metals हैं। अगर थोड़ी देर के लिए ऐसे रफ मान लें कि हमारे पास 120 एलिमेंट्स हैं, तो 120 में से 80 से ऊपर तो हमारे पास metals ही हैं। बहुत कम ऐसे अमाउंट है, मतलब अगर आप गिनने जाओगे तो आपको 20, 22, 25 नॉन metals मिलेंगे, बिकॉज कुछ नोबल गैसेस भी हैं और कुछ मेटलॉइड्स भी हैं। तो 20, 22 एक रफ बातें कर रहा हूँ, मैंने कभी गिना नहीं है, आप गूगल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नॉन metals नहीं है। नॉन metals की तादाद metals के आधे से भी कम है, बात समझ में आई। और उसमें से भी ज़्यादातर तो गैसेज है, ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ये सारे तो गैसेज ही हैं। और ब्रोमीन जैसे लिक्विड है। अब सॉलिड्स बहुत कम है, जैसे कि कार्बन है ना। कार्बन अगर आपके बोलते दिमाग में नहीं आ रहा है तो आप कोल या ग्रेफाइट समझ सकते हो। वैसे तो डायमंड भी इसका एक ग्रुप होता है, लेकिन डायमंड एक बहुत बड़ा एक्सेप्शन है। और सल्फ़र, अब हो सकता है आप में से बहुतों ने सल्फ़र ना देखा हो, इसलिए मैंने यहाँ पे फ़ोटो भी ले आया हूँ। ये सल्फ़र होता है। मैंने अपने ऑफलाइन बैच में हमेशा से बोलता आया हूँ, अगर आप, अगर आपके, मैं आपको बोलूँ मेटल, आपको बोलूँ नॉन मेटल, आपके दिमाग में कुछ नहीं आएगा तो आप फिर उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ नहीं पढ़ पाओगे कभी भी। अब मेटल बोलते ही बच्चों के दिमाग में बहुत कुछ आता है, जैसे शायद ये गोल्ड पड़ा हुआ है, लग तो गोल्ड ही रहा है। ऐसे ही नॉन मेटल बोलते ही आपके दिमाग में कुछ ना कुछ तो आना चाहिए, जैसे कि ये पहली बात तो आयोडीन है, है ना, ये आयोडीन लग रहा है, ये कार्बन भी हो सकता है, बट आयोडीन भी ऐसा ही कुछ दिखता है, थोड़ा सा बस वॉयलेट कलर का होता है, बहुत ध्यान से देखेंगे तो, और वो एक नॉन मेटल होता है। लेकिन सल्फर, ये सल्फर है, मैंने बोला है, हमेशा से बोलता हूँ मैं, अगर मैं बोलूँ नॉन मेटल तो आपके दिमाग में सल्फर आना चाहिए। बच्चा कहता है हमने तो सल्फर में नहीं देखा, तो मैं उनको फोटो वोटो दिखा देता हूँ, लेकिन हमेशा बोलता हूँ कि आप इमेजिन करो कि एक येलो कलर का चौक है आपके पास, तो येलो कलर का जो चौक होता है वो एक सल्फर होता है। मतलब येलो चौक में सल्फर नहीं होता है, लेकिन आप ऐसा इमेजिन कर सकते हैं, जब मैं सल्फर बोलूँ तो आपके दिमाग में येलो चौक आ सकता है, क्योंकि दोनों के अपीयरेंस वगैरह लगभग सेम सी होती है, ठीक है ना। अब हम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं सिर्फ नॉन मेटल या मेटल बोलते ही दिमाग में कुछ आने के लिए, क्योंकि अगर आपने मेटल और नॉन मेटल की अपने दिमाग में एक इमेज बना ली तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आधी से ज़्यादा तो ऐसे ही हो गई। तो आई रिपीट, metals बोलते ही दिमाग में कुछ आना चाहिए, Non-metals बोलते दिमाग में कुछ आना चाहिए, जैसे कार्बन। कार्बन का मतलब है ग्रेफाइट, नहीं आ रहा तो पेंसिल की लेड समझ लो, थोड़ा बहुत उसमें भी ग्रेफाइट होता है। सल्फर नहीं तो येलो चौक, आयोडीन जो कि थोड़ा सा वॉयलेट रंग का एक सॉलिड होता है। तो यहाँ से हम लोग पहले तो दिमाग में डालें कि मेटल्स और नॉन मेटल्स क्या होते हैं। अब हम इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ मतलब केमिकल रिएक्शन करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला आता है मेलिएबिलिटी। नर्सरी क्लास से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, नर्सरी का मतलब होता है मेरे लिए यार छोटी क्लासेस से, कि मेलिएबिलिटी का मतलब होता है कि वो सब्सटेंस मेलिएबल कहलाए जाएंगे, वो सारे सब्सटेंस मेलिएबल कहलाए जाएंगे जिनको अगर हम ठोकें तो ठोकने पे शीट्स बन जाए। अब अगर एक सब्सटेंस है जिसको मैं अगर मेलिएबल कह सकता हूँ तो मेलिएबल सब्सटेंस वो कहलाया जाएगा जो ठोकने पे शीट्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए। अब मैंने आपको बोला कि मेटल बोलते आपके दिमाग में कुछ आना चाहिए, तो गोल्ड ले लो, सिल्वर ले लो, प्लैटिनम ले लो, आयरन ले लो, अगर मैं इनको ठोकूंगा तो ये टूटने की बजाय चपटे हो जाएंगे, शीट्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे। वहीं पे नॉन मेटल जैसे कि कार्बन और सल्फर, मैंने बोला सल्फर आपके दिमाग में कुछ आना चाहिए, अब इन पर हथौड़े मारे जाएंगे तो ये टूट जाएंगे। तो इसीलिए आप ऐसा कह सकते हो कि all metals are malleable but non metals are not malleable. और जो मेलिएबल नहीं होते हैं, जो हथौड़ा मारने पर टूटते नहीं हैं, उनको ब्रिटल कह देते हैं, तो ब्रिटल है, ठीक है ना। फिर नोट के पॉइंट बीच में आते रहेंगे कि गोल्ड जो है वो सबसे ज़्यादा मेलिएबल मेटल है जो हमारे पास है, ठीक है। अब अगर बात करें डक्टिलिटी की, तो इसका मतलब होता है जिसको हम वायर्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें, या तो खींच के या गर्म करके खींच के, लेकिन अगर हम किसी को वायर की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकें तो उस प्रॉपर्टी को डक्टिलिटी और उस सब्सटेंस को डक्टाइल सब्सटेंस कहा जाएगा। अब अगेन सारे के सारे मेटल्स जो होते हैं वो डक्टाइल होते हैं, आ, लेकिन नॉन मेटल्स डक्टाइल नहीं होते हैं, खींचेंगे तो टूट जाएंगे, ठीक है जी। इसके बाद सोनोरिटी का मतलब होता है ऐसे ऐसे मारे तो टंग, ऐसे रिंगिंग आवाज़ आए। आपको सबको पता है कि रिंगिंग आवाज़ के पीछे का कारण वाइब्रेशन है, नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा है। और मेटल्स बहुत बहुत अच्छे से बहुत ईजीली वाइब्रेट कर सकते हैं, और यही कारण है कि ऑल मेटल्स आर सोनोरस। हर हर एक मेटल बेसिकली सोनोरस है, हर एक मेटल ऐसे ठोकने पे रिंगिंग साउंड पैदा कर सकता है, वो सोनोरस है। लेकिन नॉन मेटल सोनोरस नहीं होते, इसलिए जितने भी बेल्स होती हैं उनके गोंग्स हमेशा मेटल के बनाए जाते हैं। हमारी साइकिल की घंटियाँ, उनके गोंग्स हमेशा मेटल के बने होते हैं। तो all metals show property of sonority, that means all metals produce ringing sound when beaten, लेकिन नॉन मेटल ऐसा नहीं करते, ठीक है जी। इसके बाद बात करें डेंसिटी, आप सबको शायद पता ही हो। डेंसिटी का मतलब नाइन्थ में हमने पढ़ा था मास बाय वॉल्यूम।
कम से कम जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा अगर मास की बात की जाए तो डेंसिटी भी काफ़ी ज़्यादा होती है metals की। Metals बहुत भारी होते हैं as compare to non metals, generally बात कर रहे हैं, but exceptional cases are there. Exceptional cases हैं, दुनिया में ऐसे भी metals हैं जिनकी डेंसिटी बहुत कम है, जो इवन पानी पे तैरते हैं, और दुनिया में ऐसे भी metals हैं ओ Non-Metals हैं जिनकी डेंसिटी मेटल से ज़्यादा है, जैसे कि डायमंड। बट अगर जनरल बात करें तो जनरल metals की डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है as compare to non metals. फिर वहीं पे अगर बात करें लस्ट्रस होने की, यानी चमक होने की, तो ये पॉइंट बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ पे एक्सेप्शनल केसेस भी हैं काफ़ी अच्छे। पहली बात तो लस्ट्रस मतलब चमक, तो metals के पास एक चमक है, metals चमकते हैं, जैसे गोल्ड है, सिल्वर है, प्लैटिनम है, नया नया आयरन है, रस्टिंग नहीं लगी है उसके ऊपर। सारे metals जो नए होते हैं या रस्टिंग नहीं होती है तो वो उनमें एक चमक होती है, they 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 have a shiny appearance and they can be polished, उनको हम चमका सकते हैं अगर उनकी डलनेस चली भी गई है तो। वहीं पे अगर Non-Metals की बात करें तो जनरली दे आर डल, इनमें कोई चमक नहीं होती है, डल होते हैं। बट हमारे पास तीन एक्सेप्शनल केसेस हैं नॉन मेटल में, जो हैं तो नॉन मेटल लेकिन बहुत ज़्यादा चमकते हैं, जिनमें से एक तो आता है आयोडीन। कहाँ है भाई? आयोडीन है, डायमंड है और ब्रोमीन है। डायमंड को तो आप सब जानते ही, मैंने आपको बताया डायमंड तो भाई साहब गलती से metals में फंस गया है, ओ Non-Metals में फंस गया है, ठीक है, क्योंकि असली परिभाषा तो metals एंड नॉन मेटल की आप इस चैप्टर में पढ़ोगे, असली परिभाषा हो सकता है अभी तक आपको पता भी ना हो, एक्चुअल डेफिनेशन क्या है metals एंड नॉन मेटल की, ये अभी आगे आएगी। तो उस हिसाब से तो डायमंड नॉन मेटल ही है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टीज़ काफ़ी अलग है मेटल से। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हम कि नॉन मेटल्स जनरली चमकते नहीं हैं, डल होते हैं, लेकिन तीन नॉन metals हैं हमारे पास, जिनमें से एक है ब्रोमीन, एक है आयोडीन और एक है हमारे पास डायमंड। ये तीन ऐसे नॉन metals हैं जो बहुत ज़्यादा चमकते हैं, बट ये नॉन metals हैं, ठीक है ना। इसके बाद कंडक्शन ऑफ हीट की बात करें तो metals are good conductor of heat whereas non metals are bad conductor of heat. अब ऐसे बात करें तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि metals are good conductor of heat, लेकिन जो बेस्ट कंडक्टर है वो तो है कॉपर और सिल्वर metals में, और जो पुअर है, जो ठीक ठाक है, वो है मरकरी और लेड। यानी जो बहुत अच्छा कंडक्टर है, metals सारे, लगभग सारे metals are good conductor of heat, लेकिन जो बहुत अच्छे कंडक्टर ऑफ हीट हैं उनमें आ जाता है हमारे पास कॉपर, सिल्वर, और जो ठीक ठाक कंडक्टर है, बहुत अच्छे भी नहीं है लेकिन कंडक्ट कर देते हैं हीट को, उनमें आ जाता है हमारे पास मरकरी और लेड। ठीक है जी। इसके बाद अगर बात करें तो कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। वैसे तो हमने learn and fun पे पिछले साल शुरुआत ही इलेक्ट्रिसिटी से की थी, मतलब मेरे जीवन का पहला जो लेक्चर था यूट्यूब पे वो टेंथ का इलेक्ट्रिसिटी का ही था, आप जाके चेक कर सकते हैं। आ, लेकिन अगर ऐसे बोले कि इलेक्ट्रिसिटी तो वैसे हम इस टर्म की अगर बात करें, इस सेशन की अगर बात करें तो हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी जिनके स्कूल में आ रहा है वो वहाँ से वो वीडियो जाके देख सकते हैं और शायद देख भी लिए होंगे और पढ़ाई भी कर ली होगी। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी में हम पढ़ेंगे कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वो होते हैं जिनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री चार्ज होते हैं और जो अपने अंदर से बिजली को पास होने देते हैं। अब कमाल की बात यह है कि सारे के सारे metals के पास फ्री चार्जेस होते हैं और वो अपने अंदर से बहुत ईजीली बिजली को कंडक्ट होने भी देते हैं। वहीं पे non metals are generally bad conductor of electricity. Non metals के पास फ्री चार्जेस नहीं होते, इसीलिए बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। बट अगर नोट का पॉइंट देखा जाए तो ग्रेफाइट एक नॉन मेटल है, लेकिन ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी है। ऑब्वियस बात है, कोई तो कारण होगा। ये कार्बन हम लोग, ये कारण हम लोग पढ़ेंगे कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में, chapter number four chemistry, carbon and its compound में रीजन आएगा कि ग्रेफाइट वैसे तो एक नॉन मेटल है, लेकिन इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं जिसकी वजह से बिजली पास करवाता है। अब अगर metals में ही बात करें, फॉर metals अगर बात करें तो बेस्ट कंडक्टर है अगेन कॉपर और उससे भी बेहतर है सिल्वर। अब अगर सिल्वर बेहतर है कॉपर से तो हमारे घर की जो बिजली की तारें हैं वो सिल्वर की क्यों नहीं बनी हुई है, कॉपर की क्यों बनी हुई है? तो इसके पास इस बात के दो कारण हैं कि हम अपने घर में सिल्वर की वायर जो है वो क्यों नहीं लगाते। एक कारण तो आप सबको पता है कि सिल्वर बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा, घर में चांदी की तारें लगाएंगे तो। बट मान लो मेरे पास बहुत ज़्यादा ही पैसा है, मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं है बच्चों, ऐसा मान लो, ऐसा मान लो, वैसे मैं ठीक ठाक बंदा हूँ, बहुत ज़्यादा पैसा मेरे पास है नहीं, लेकिन मान लो मेरे पास बहुत सारा पैसा है, या आपके पास मान लेते हैं, आप तो मोटी सामी है यार, अरे आपके पास मान लेते हैं बहुत पैसा है, मान के लेते होगा ही। अब अगर आपके पास बहुत पैसा है तो आप तब भी सिल्वर की वायर अपने घर में नहीं लगाओगे। रीज़न बीइंग क्योंकि सिल्वर जो है उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, यानी सिल्वर बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। अब अगर घर में हमने ज़्यादा करंट पास कराया, जो कि हम करवाते हैं अक्सर हैवी अप्लायंसेस में, तो वो सिल्वर की वायर बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी, सर्किट बहुत जल्दी ब्रेक हो जाया करेगा, तो सिल्वर वायर लंबे समय तक टिक नहीं पाएगी। इसलिए हम घर में सिल्वर वायर इस्तेमाल नहीं करते। ऑल दो बहुत सारे अप्लायंसेज हैं, बहुत सारे अप्लायंसेज बोले तो जैसे कि मान लो आपको मैं कैसे समझाऊँ, सोलर सेल्स। अभी आपको सोलर सेल का मतलब एक्चुअली पता भी नहीं है, इसलिए मैं बोल नहीं रहा था, लेकिन सोलर सेल के अंदर की वायरिंग सिल्वर से की जाती है। बहुत सारी सैटेलाइट्स में बहुत सारे हिस्सों की वायरिंग सिल्वर से की जाती है, क्योंकि silver best conductor of heat होता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा करंट नहीं चाहिए लेकिन हम चाहते हैं लॉस भी ना हो, बहुत अच्छे से करंट फ्लो हो जाए, तो वहाँ पे हम लोग सिल्वर के कनेक्शंस कर देते हैं, लेकिन बहुत लिमिटेड जगहें हैं। लेकिन जो पुअर कंडक्टर है हीट इलेक्ट्रिसिटी के, जो हीट के थे वो इलेक्ट्रिसिटी के भी हैं, जैसे कि मरकरी और लेड यानी कि पीबी। यानी जो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी थे वो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट भी लगभग हैं। इसके बाद हार्डनेस और अपीयरेंस की अगर बात करें तो metals जो हैं वो जनरली हार्ड है। चलो एक क्वेश्चन पूछता हूँ मैं आपसे, आपके जैसे मैं बोलता हूँ मेटल, आपके दिमाग में क्या आता है? मतलब मैंने बोला मेटल, आपके दिमाग में क्या है? जल्दी बताओ आप मुझे एक, एक आंसर दो, मैं पानी पी लूँ। हाँ थैंक यू बच्चों। मैंने बोला मेटल, आपके दिमाग में क्या आया? सबसे पहले आयरन आता है, कोबाल्ट आता है, गोल्ड आता है, सिल्वर आता है। इससे बहुत हार्ड है, मतलब एटलीस्ट सॉलिड तो हैं। अब कुछ metals ऐसे भी हैं जो लिक्विड हैं, जैसे कि मरकरी। कुछ metals ऐसे भी हैं जिनको हम चाकू से काट सकते हैं, जैसे कि सोडियम। कुछ metals ऐसे भी हैं जिनका जो कि बहुत ज़्यादा लो मेल्टिंग पॉइंट वाले हैं, आपने अपने हाथ में रख दिया, जेब में रख दिया, पिघल जाएंगे, लाइक फ्रांशियम, सीजियम। तो metals जनरली हार्ड होते हैं। जनरल वे में बात करें तो metals बहुत हार्ड होते हैं, लेकिन कुछ metals ऐसे हैं जो लिक्विड हैं, जैसे कि मरकरी तो लिक्विड ही है, या फिर बात करें सोडियम और पोटेशियम की या लिथियम की, ये इतने सॉफ्ट है कि आप इन्हें चाकू से बहुत आराम से काट सकते हो। बट ये हुआ ऐसा एक्सेप्शनल केसेस। अगर हम इनको छोड़ें तो ज़्यादातर metals are hard and they have grey silver appearance. वहीं पे अगर Non-Metals की बात करें तो they are generally in the form of gases और एक आध है लिक्विड, और अगर ये सॉलिड हैं भी तो कुछ खास सॉलिड नहीं है, जैसे कि सल्फर और कार्बन। लेकिन भाई साहब यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक्सेप्शनल केस हमारे पास आ जाता है जिसको बोलते हैं डायमंड। डायमंड एक हार्ड नॉन मेटल है, और एक्चुअली डायमंड एक हार्ड नॉन मेटल नहीं है, ये हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। एक्चुअली ये हार्ड नहीं है बच्चों, ये बहुत ज़्यादा हार्ड है बच्चों। डायमंड जितना हार्ड कोई नहीं है, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड बच्चों। एम में बंटाए है ना, उनसे भी ज़्यादा हार्ड है डायमंड। मतलब एम में बंटाए तो एम में बंटाए है, वो तो हार्ड है ही, वो तो वो तो है, हार्ड है ही बच्चों, लेकिन उससे भी ज़्यादा हार्ड है diamond. Diamond hardest natural substance है। और कमाल की बात यह है कि डायमंड नॉन मेटल है, और नॉन मेटल होने के बावजूद भी ये दुनिया का हार्डेस्ट सब्सटेंस है नेचुरल। ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, ओके, एक्सेप्शनल केस है। मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट तो शायद कॉमन सेंस आप हार्डनेस से पता लगा चुके होंगे कि metals का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जनरली बहुत हाई होता है। इनको पिघलाना और इनको उबालना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट जॉब होती है। लेकिन Non-Metals का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जनरली बहुत लो होता है, यानी इनको बहुत ईजीली मेल्ट किया जा सकता है, पिघला जा सकता है, और या फिर ये पहले से ही गैस की फॉर्म में, पहले से ही देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं लिक्विड की फॉर्म में बैठे हुए, जैसे ब्रोमीन या फिर गैस की फॉर्म में बैठे हुए, जिसकी वजह से इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बहुत लो हो जाता है। तो ये बच्चों हमारे पास हुआ इस चैप्टर का पहला फेज़, यानी कि जिसको हम बोलते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज़। ठीक है जी, अब हमारे पास केमिकल प्रॉपर्टीज़ शुरू होने वाली, लेकिन उससे पहले अगर हम लोग एक क्वेश्चन कर लें तो क्वेश्चन आ रहा है, चलो ऐसा करो तीस सेकंड लो और आंसर दो इसका मन ही मन, जल्दी से। तुझे सोचने की छोड़ बिना देखे तस्वीर बना दूं मैं जल्दी से बच्चों। हो गया? कह रहे हैं एग्जाम्पल दे दो एक मेटल का जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड है, मरकरी, मर्क्यूरी, कई जगहों पे इसको मर्क्यूरी भी प्रोनाउंस। यार आपको लगता नहीं है कभी यार कि English एक अच्छी चीज़ नहीं है, है ना? बहुत जगह मज़े लेती है ये हमारे। मुझे याद है कि आ, मैं बहुत छोटा था, नाइन्थ में ही था, मतलब हो सकता है एट्थ में भी होऊंगा, मुझे याद भी नहीं है। हम लोग स्कूल में थे और एक बच्चे ने ना क्लास में माइटोकॉन्ड्रिया को माइटोचॉन्ड्रिया बोल दिया था, और आपको यकीन नहीं होगा कि बच्चों ने पूरे साल उसकी जो धज्जियाँ उड़ाई है ना, उसका नाम ही कई बच्चों ने चौंड्रिया रख दिया, <laughs> चौंड्रिया रख दिया था। तो एक्चुअली मेरा देखा जाए तो यार उस बच्चे की गलती नहीं है, वो वर्ड उस वो वर्ड पहली बार पढ़ रहा था और पहली बार पढ़ने की वजह से सी एच को उसने च पढ़ दिया, और गलती भी नहीं है, बहुत सारी जगह पे English में सी एच को च पढ़ते हैं, लेकिन कोई बात नहीं यार, English एक बहुत फनी लैंग्वेज है। अब कई जगहों पे ऐसा भी होता है ना, यूएस English, अमेरिकन English, भाई साहब पता हो बहुत लफड़े हैं। ऐसे कई जगह पे इसको मर्क्यूरी बोला जाता है, लेकिन ठीक है मरकरी है। हाँ, can be easily cut with knife, sodium है, पोटेशियम है, लिथियम है, कोई भी एक एग्जांपल यहाँ पे आप दे सकते हैं। Is the best conductor of heat, मेरे हिसाब से आप कॉपर या सिल्वर में से कोई भी एक एग्जांपल दे सकते हैं। पुअर कंडक्टर ऑफ हीट, ज़्यादा अच्छा हीट का कंडक्टर ना हो, अगेन मरकरी या फिर लेड में से आप कोई भी एग्जांपल दे सकते हैं। तो ये हुई हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ठीक है जी। अब अगर आगे बात करें तो शुरू करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज से। और कमाल की बात एक और है कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ हमें सिर्फ मेटल्स की पढ़नी है, लेकिन नॉन मेटल की एक केमिकल प्रॉपर्टी यानी कि रिएक्शन विद एयर यानी ऑक्सीजन हम कराएंगे, क्योंकि वो हमारे एग्जाम में उसके ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है जैसे कि फिजिकल प्रॉपर्टीज़ थी। पहली प्रॉपर्टी है रिएक्शन विद एयर। तो मेटल्स एयर के साथ, खासकर ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट होते हैं तो ऑक्साइड्स बनाते हैं, और ये ऑक्साइड्स जो होते हैं वो बेसिक मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं। मतलब आसान भाषा में बात करें तो मेटल्स को अगर आप ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाओगे तो मेटल के ऑक्साइड बनेंगे, और ये मेटल के ऑक्साइड जो हैं इनका नेचर बेसिक होगा यानी बेस होंगे। और वहीं पे अगर हम नॉलेज के लिए बात करें कि नॉन मेटल्स को अगर आप ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाओगे तो ये नॉन मेटल्स के ऑक्साइड बनाएंगे जिनका नेचर एसिडिक होगा। ये नॉन मेटल्स के ऑक्साइड बनाएंगे और नॉन मेटल्स के ऑक्साइड का नेचर एसिडिक होता है। आ, ये अभी हम बात करते हैं। चलो, जैसे कि पहले तो इसका मतलब समझें। मतलब ये है कि मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हुआ तो ये मेटल ऑक्साइड बनाएगा। वहीं पे अगर बात करें ये मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हुआ तो मेटल ऑक्साइड बनाएगा। और अगर एग्जांपल्स दूं तो मेटल यानी सोडियम अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होगा तो मेटल ऑक्साइड बनाएगा। ऐसे कैल्शियम अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होगा तो कैल्शियम ऑक्साइड बनाएगा। और मेटल ऑक्साइड्स बेसिक नेचर के होते हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इन्हें पानी में डाल दूं तो ये बेस फॉर्म करेंगे। आप सब जानते हैं शायद कि Na2O को अगर मैं पानी में डाल दूंगा तो ये NaOH नाम का बेस बना लेगा, और इसके बारे में तो दुनिया जानती है। अगर मैं कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में डाल दूंगा तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नाम का बेस बना देगा। यानी कि नॉन मेटल्स के जो ऑक्साइड होते हैं उनका नेचर बेसिक होता है, यानी पानी में जाने के बाद वो बेस बनाते हैं। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि मेटल के सॉरी इसलिए ऐसा कहा जाता है कि मेटल के ऑक्साइड्स बेसिक है क्योंकि पानी जाने के बाद ये बेस बनाते हैं। सेम अगर हम नॉन मेटल के ऑक्साइड्स की बात करें, अगर मैं उसका एक आध एग्जाम्पल आपको दे दूँ कि नॉन मेटल ऑक्साइड्स, जैसे अब हम बात कर लें सल्फर, अब सल्फर अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होगा तो सल्फर डाइऑक्साइड बनाएगा। अब ये एक नॉन मेटल का ऑक्साइड है, यानी कि सल्फर एक नॉन मेटल है और वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हुआ नॉन मेटल ऑक्साइड। और नॉन मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक होते हैं। इसका मतलब है कि अगर इन्हें पानी में डाल दिया गया तो ये एसिड फॉर्म करेंगे। जैसे एस ओ टू को पानी में डाल देंगे तो ये एस ओ टू पानी में जाने के बाद सल्फ्यूरिक एसिड फॉर्म कर देगा। तो ये वैसे पढ़ने नहीं है, लेकिन नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं, नॉन मेटल के जो भी ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक होते हैं जनरली, ठीक है जी। अच्छा, अब ये बात भी आपको ध्यान रखना है कि दुनिया में ऐसे भी कुछ ऑक्साइड्स होते हैं जो एम्फोटेरिक होते हैं। एम्फोटेरिक वर्ड आया, एम्फो, एम्फो वर्ड आया एम्फी से। एम्फी मतलब होता है डुअल, जैसे एम्फीबियंस है ना, जो पानी पे भी रहते हैं और ज़मीन पे भी रहते हैं। ऐसे एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स ऐसे ऑक्साइड्स होते हैं जो एसिडिक भी होते हैं और बेसिक भी होते हैं, जिनका नेचर जो है वो एसिडिक भी होता है और जिनका नेचर जो है वो बेसिक भी हो सकता है। दोनों में से कोई भी एक नेचर वो शो कर सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि सामने कौन आ रहा है। जैसे कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड के सामने जब एच सी एल आता है तो भी ये सॉल्ट और वाटर बनाता है, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड के सामने जब कोई बेस आता है तो भी ये सॉल्ट और वाटर बनाता है। तो ये एक एम्फोटेरिक ऑक्साइड है। तो ऐसे ऑक्साइड जो एसिडिक और बेसिक दोनों बिहेवियर एक ही टाइम पे शो करते हैं, इन्हें कहा जाता है एम्फोटेरिक ऑक्साइड। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हमने वहाँ पे लिखा हुआ है जिंक ऑक्साइड या फिर एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं, ये दोनों बिहेवियर जो है वो शो करते हैं। ठीक है जी, कूल है, ओके, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो रिएक्शन जो होता है, देखो ये तो हमने समझ, समझ लिया कि मेटल्स ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होकर मेटल ऑक्साइड बनाते हैं, बट शायद आप सब जानते हैं यार कि जो रिएक्शन है वो रिएक्टिविटी पर डिपेंड करती है। अब कई मेटल्स ऐसे हैं जो अगर ऐसे पड़े रहेंगे बाहर तो बाहर पड़े पड़े ही बहुत जल्दी बहुत ईजीली ये ऑक्सीजन से रिएक्ट हो जाएंगे। जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, ये बहुत, क्योंकि आपको याद है ना रिएक्टिविटी सीरीज आपने पढ़ रखी है, तो सोडियम पोटेशियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं यार। ये इतने रिएक्टिव होते हैं कि अगर ये बाहर पड़े होंगे तो बाहर पड़े पड़े within some seconds some minute ये ऑक्सीजन से रिएक्ट हो जाएंगे और ऑक्साइड बना लेंगे। वहीं पे आप सब जानते हैं कि आयरन, आयरन ऑक्सीजन से रिएक्ट तो होगा, लेकिन उसको रिएक्ट होने में कुछ घंटे या कुछ दिन या कुछ हफ्ते भी लग सकते हैं। और वहीं पे गोल्ड के बारे में शायद आप सब जानते हैं कि गोल्ड को ख़राब होने में, गोल्ड को कोरोड होने में, गोल्ड को ऑक्सीडाइज होने में, गोल्ड को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होने में बहुत सालों भी लग सकते हैं या होगा भी नहीं। प्लैटिनम के साथ भी सेम है। तो इसका मतलब ये है कि मेटल्स का ऑक्सीजन के साथ जो रिएक्शन है वो उनकी रिएक्टिविटी पे डिपेंड करती है। अगर वो ज़्यादा रिएक्टिव है तो बहुत जल्दी रिएक्ट करेंगे, अगर वो कम रिएक्टिव है धीरे धीरे। अब जैसे क्वेश्चन आ रहा है देखो, why some metals like sodium और potassium are kept under kerosene oil.
अगर सोडियम और पोटेशियम बाहर पड़े रहे तो कई लोगों की ये गलत फहमी है कि ये बहुत जल्दी आग पकड़ लेंगे। अभी हम पढ़ाएंगे आग ये पानी में जाके पकड़ते हैं, ये बाहर हवा में पड़े पड़े आग नहीं पकड़ते हैं। पहले हाँ, अगर मॉइस्चर है बहुत सारा तो अलग बात है, अगर सिर्फ एयर में पड़े हुए हैं तो ये बाहर जाके आग नहीं पकड़ेंगे, पहले तो ये बात क्लियर करें। दूसरी बात, हाँ ये ऑक्सीजन के साथ बहुत जल्दी रिएक्ट हो जाएंगे, बाहर रखे हुए हैं, बाहर रखे रखे ये बहुत जल्दी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हो जाते हैं और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होके फिर ये ऑक्साइड की लेयर फॉर्म कर लेंगे, ऑक्साइड बनाएंगे और ख़राब हो जाएंगे। तो ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट ना हो बाहर पड़े पड़े, इसलिए इन्हें कैरोसिन ऑयल में डुबा के रखते हैं। यानी अगर ये मेरे पास एक कंटेनर है और इसके अंदर मैंने कैरोसिन ऑयल ले लिया, तो सोडियम को इस कैरोसिन ऑयल में डुबा के रखेंगे हम, क्योंकि कैरोसिन ऑयल के अंडर अगर बात की जाए तो ये रिएक्ट नहीं हो पाएंगे ऑक्सीजन से, क्योंकि आप सबको पता है ऑयल, कैरोसिन ऑयल एक ऑयल है ना, ये एक ऑयल है ना, और ऑयल किसको नहीं जाने देता अपने अंदर, ऑक्सीजन को, वाटर को नहीं जाने देगा, इनका जाना मना है, ऑयल के अंदर इन दो जो लोगों का जाना मना है। अब अगर ऑक्सीजन नहीं जा पाएगा या फिर वाटर नहीं जा पाएगा, अभी वाटर की बात नहीं करते हैं, ऑक्सीजन नहीं जा पाएगा, तो ये metals ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं हो पाएंगे। बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत बहुत कॉमन सेंस वाला लॉजिक है, ठीक है, पहली बात है। दूसरी बात यह है कि आ, हमने केरोसिन ऑयल क्यों चुना, तो समझ में आता है कि metals जो हैं वो अगर metals को अगर मैं डुबा दूंगा केरोसिन ऑयल में तो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं होंगे, फेयर इनफ, समझ में आता है। बट एक और सवाल उठता है कि केरोसिन ऑयल क्यों, यार ये तो बड़ा खतरनाक ऑयल है, ये तो बहुत जल्दी आग भी पकड़ता है, ये तो बहुत फ्लेमेबल भी है, तो फिर मैं केरोसिन ऑयल जैसे खतरनाक मेटल को क्यों चुन रहा हूँ, और ऑयल को क्यों चुन रहा हूँ मेटल को डुबाने के लिए, मैं सरसों का तेल वगैरह भी चुन सकता था। तो इसके पीछे के दो रीज़न है। केरोसिन ऑयल की डेंसिटी जो है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से सारे metals लगभग इसमें डूब जाते हैं और डूब के रहेंगे तो फिर सही रहेगा। क्योंकि अगर मान लो मैं सरसों का तेल ले लेता हूँ और मान लो मैं उसमें सोडियम डालता हूँ, अब सोडियम मान लो सरसों के तेल में तैरने लग जाए, वो डूबे ही ना, तो आप समझ रहे हो ना, फिर तो वो ऊपर ही रहेगा, नीचे नहीं जाएगा। और सेकेंड रीज़न, मस्टर्ड ऑयल जैसे ऑयल बहुत ज़्यादा स्टिकी होते हैं, सोडियम के ऊपर चिपक जाएंगे, एक गंदी सी लेयर बना देंगे, तो जब मैं सोडियम को बाहर निकालूंगा तो उसके ऊपर वो लेयर चिपकी रहेगी, ढंग से एक्सपेरिमेंट नहीं हो पाएंगे, सोडियम तो वैसे से ख़राब हो गया फिर। लेकिन केरोसिन ऑयल नॉन स्टिकी होता है, आप सबको पता है ये नॉन स्टिकी होता है, तो इसको बहुत आराम से सोडियम को बाहर निकाल के फिल्टर पेपर से टैप करके बहुत ईजीली इसके ऊपर से उस ऑयल को हटाया जा सकता है। तो इसीलिए तो बट वो आपसे कोई नहीं पूछ रहा कि why we use kerosene oil, kerosene oil ही क्यों यूज़ करते हैं ये आपसे कोई नहीं पूछ रहा, ये तो मैंने आपको नॉलेज दे दी। लेकिन हाँ, आपसे ये ज़रूर पूछेंगे सवाल, ये बहुत आता है एग्जाम में कि ऐसे मेटल, सोडियम जैसे मेटल, पोटेशियम जैसे metals को हम लोग केरोसिन ऑयल में डुबा के क्यों रखते हैं? तो आंसर है reactivity of metals depends on the reactivity of oxygen, या reactivity of metals with oxygen depends on the reactivity of metal itself. If a metal is more reactive then it will react with oxygen rapidly, हमने बात करी। अब आपको सबको पता है कि सोडियम और पोटेशियम ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव मेटल हैं। ये इतने ज़्यादा रिएक्टिव मेटल हैं कि एयर के साथ बहुत विगरसली, बहुत जल्दी रिएक्ट होते हैं, और इसीलिए इनको केरोसिन ऑयल में डुबा दिया जाता है ताकि वहाँ पे कोई सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन ना हो और ये रिएक्ट ना हो। ठीक है जी। इसके बाद प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ ऑक्साइड, ये हमने थोड़ा बहुत देखा जाए तो पढ़ाई की थी फर्स्ट चैप्टर में भी कि कुछ मेटल्स ऐसे जैसे कि एल्यूमिनियम। सोचने वाली बात है यार, रिएक्टिविटी सीरीज में आप सबको पता है, रिएक्टिविटी सीरीज में आप सबको पता है आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव होता है एल्यूमिनियम, है ना। आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव एल्यूमिनियम होता है। फिर भी हमारे घर में जो बर्तन हैं, हमारे घर में जो चीज़ें हैं एल्यूमिनियम की बनी हुई हैं, और एल्यूमिनियम की बनी हुई चीज़ें सालों साल जो है वो ख़राब नहीं होती। एल्यूमिनियम मेरे हमारे घर में हमारे नानी जी के टाइम के एल्यूमिनियम के बर्तन पड़े हुए हैं, आज भी पड़े हुए हैं, हंस रहे हैं, ऐसे हंस रहे हैं। हमारे नानी जी चली गई, मतलब विद ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन उनके उनके टाइम के बर्तन अभी भी मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं, और शायद सालों साल तक हंसते रहेंगे। हम निकल जाएंगे तब भी हंसते रहेंगे बच्चों, क्योंकि aluminium, but aluminium is more reactive than iron. और वहीं पे आयरन के दरवाजे, आयरन की कीले, आयरन के बर्तन ख़राब हो गए, छेद हो गए, फेंक दिए गए हैं। आयरन के पुल, आयरन की पटरियाँ ख़राब होके जंग लग के एक्सीडेंट हो गया, लोगों को मार चुके हैं। तो कहने का मतलब ये ऐसा क्यों है? आयरन तो लेस रिएक्टिव है एल्यूमिनियम से। तो आंसर यहाँ पे गलती आयरन की नहीं है, यहाँ पे होशियारी एल्यूमिनियम की है। एल्यूमिनियम अपने ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर फॉर्म कर लेता है ऑक्साइड की, और आयरन के साथ क्या प्रॉब्लम होती है, वो भी प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है, लेकिन वो प्रोटेक्टिव लेयर झड़ती रहती है, तो उसको प्रोटेक्टिव लेयर ही नहीं कह सकते हम। तो प्रोटेक्टिव लेयर ही नहीं कहेंगे वहाँ, तो हम कहेंगे एल्यूमिनियम ने अपने ऊपर ऑक्साइड की लेयर बनाई, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाया, और इस एल्यूमिनियम ऑक्साइड को फिर उन्होंने वो अपने आप ही वहाँ से शट ऑफ करता रहता है, झड़वाता रहता है। आयरन ने अपने ऊपर आयरन ऑक्साइड बनाया, वो लेयर वहाँ से हट गई। एल्यूमिनियम ने अपने ऊपर एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाया, वो लेयर वहाँ से नहीं हटती है। तो एल्यूमिनियम के ऊपर एक ऑक्साइड की एक बहुत पतली सी लेयर बन जाती है जो दिखती भी नहीं है ढंग से, और वो लेयर फर्दर एल्यूमिनियम को ख़राब होने से बचाती है। तुक्के की बात है कि मेरे पास इस कमरे में एल्यूमिनियम की एक रॉड पड़ी हुई है, तुक्के की बात है ये तो। अब ये जो रॉड है एल्यूमिनियम की, इस रॉड को पड़े हुए मेरे पास जहाँ तक मुझे लगता है, ये हम लोग ट्वेल्थ को एडी करंट्स के लिए एक टॉपिक होता है एडी करंट का, उसमें दिखाते हैं। लेकिन अगर मैं अगर मैं अगर मैं याद करूँ तो ये एल्यूमिनियम रॉड पड़े हुए मेरे पास हो गए होंगे पाँच छः साल, और ये एल्यूमिनियम रॉड पाँच छः साल पड़े हुए हो गए, इसमें अभी तक कोरोजन की तो नामो निशान नहीं है। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूं, यही रॉड अगर आयरन की होती तो आप सब जानते हैं कोरोड हो गई होती, ख़राब हो गई होती, है ना, और सर्वाइव ना कर रही होती अभी तक। ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद अगर आगे बात करें हम लोग तो यहाँ पे हमारे पास ये हुई रिएक्शन विद ऑक्सीजन। अब इसके बाद हमारे पास आता है रिएक्शन विद ऑक्सीजन के बाद रिएक्शन विद वाटर। ये बात आपको थोड़ा ध्यान से सुननी है और यहाँ से हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ को थोड़ा हाथ से लिखेंगे, क्योंकि मैं चाह रहा था कि सब कुछ बोर्ड पे पढ़ते पढ़ते बच्चे को नींद ही ना आ जाए, तो हम थोड़ा हाथ से भी लिखेंगे। सेकेंड रिएक्शन पे अगर हम आए तो रिएक्शन विद ऑक्सीजन। अब रिएक्शन विद ऑक्सीजन के बाद हम लोग बात करेंगे रिएक्शन विद वाटर, H2O। तो metals जो हैं वो जब वाटर के साथ रिएक्ट होते हैं तो सच्चाई तो ये है कि पहले वो फॉर्म करते हैं मेटल ऑक्साइड्स, जिसमें वो साथ में हाइड्रोजन गैस भी बनाते हैं। फिर ये जो मेटल ऑक्साइड है, अगर वाटर बच गया है तो यही मेटल ऑक्साइड जो कि आप सबको याद होगा बेसिक होते हैं, फर्दर वाटर के साथ रिएक्ट होते हैं और मेटल हाइड्रोक्साइड्स यानी कि बेसिस फॉर्म कर लेते हैं। यानी metals पानी के साथ रिएक्ट होते हैं और मेटल ऑक्साइड्स बनाते हैं, यानी initially they form metal oxides और फिर ये मेटल ऑक्साइड जाके रिएक्ट होते हैं बचे वाटर के साथ और मेटल हाइड्रोक्साइड्स फॉर्म कर लेते हैं, अगर वाटर के साथ रिएक्शन को समझें। आओ यहाँ पे एक एग्जांपल ले लें, अगर बहुत हाई रिएक्टिव मेटल का एग्जांपल ले लें अगर, तो Na, Na जब पानी के साथ रिएक्ट होता है तो सच्चाई तो ये है कि पहले इनिशियली ये Na2O बनाता है और बदले में हाइड्रोजन गैस बनाता है, लेकिन ये Na2O further जाता है, पानी के साथ रिएक्ट होता है और NaOH form कर लेता है। That is again something different. अब अगर मैं बात करूं तो ऐसे ही एक और एग्जांपल अगर ले लो, मान लो कैल्शियम है, ये वाटर के साथ अगर रिएक्ट होगा तो बनाएगा कैल्शियम ऑक्साइड, सच्चाई तो ये है। फिर ये कैल्शियम ऑक्साइड जो है बचे हुए पानी के साथ रिएक्ट हो जाएगा और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म कर देगा। तो ये बात आपको समझनी है कि पहले एक्चुअली में फॉर्म होगा ऑक्साइड और वो ऑक्साइड फिर फर्दर रिएक्ट हो जाएगा और हाइड्रोक्साइड बनाएगा। बट ध्यान दीजिएगा सारे के सारे metals पानी के साथ रिएक्ट हो जाएं ये ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे एक नोट का पॉइंट हम लोग लिखेंगे कि aluminium and iron react with steam only. ये लोग वाटर के साथ तो रिएक्ट होते ही नहीं। सच्चाई बात ये, आयरन वाटर के साथ रिएक्ट नहीं होता। अगर आयरन, जैसे यहाँ पे वाटर हमने लिक्विड स्टेट में लिया हुआ है, यहाँ पे वाटर हमने लिक्विड स्टेट में लिया हुआ है, तो लिक्विड स्टेट में हायर रिएक्टिव metals तो रिएक्ट होंगे, पहले ऑक्साइड बनाएंगे फिर हाइड्रोक्साइड बनाएंगे, लेकिन एल्यूमिनियम और आयरन जैसे मीडियम रिएक्टिव मेटल स्टीम के साथ रिएक्ट होते हैं, सिर्फ वाटर के साथ अगर आप रिएक्ट कराने जाओगे तो नहीं होंगे। अब आयरन की बात कर ले, ये रिएक्शन एग्जाम में बहुत पूछी जाती है। आयरन जब स्टीम, स्टीम को कैसे लिखेंगे, एच टू ओ के नीचे हम लोग क्या लिख देंगे बच्चों, गैस, सॉरी एच टू ओ के नीचे हम लोग क्या लिख देंगे, गैस, क्योंकि स्टीम यहाँ पे वाटर को हमने लिक्विड स्टेट में नहीं लेना है, तो एफ ई को हम लिख देंगे H two O in the form of gas. तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो बनेगा F E three O four plus में अगेन यहाँ पे हाइड्रोजन गैस तो निकलेगी, but that is not the point. Point is कि सारे metals पानी के साथ यानी लिक्विड फॉर्म में वाटर के साथ रिएक्ट नहीं होते हैं। उनमें से कुछ ऐसे हैं जो रिएक्ट होंगे स्टीम के साथ, यानी कि आपको उसे भाप या वाटर वेपर में कन्वर्ट करना होगा। और कुछ metals तो ऐसे भी हैं जो पानी के साथ बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं होंगे, जैसे कि आप सबको पता ही होगा आंसर क्या है, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, प्लैटिनम हो गया। इनको अगर आप वाटर के साथ रिएक्ट करवाओगे तो कोई रिएक्शन ये आपको नहीं देंगे, no reaction will take place. तो कहने का मतलब है ये ऐसे metals हैं जो किसी भी हाल में रिएक्ट नहीं होंगे पानी के साथ इन एनी फॉर्म, चाहे वो आप लिक्विड फॉर्म में ले लो चाहे वो आप गैस फॉर्म में ले लो, ये रिएक्ट ही नहीं होंगे क्योंकि बहुत लेस रिएक्टिव है। अच्छा, वहीं पे आपको नॉलेज के लिए बता दूं, सोडियम और कैल्शियम, कैल्शियम तो नहीं खैर, सोडियम और पोटेशियम ये इतने ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होते हैं, इतने ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होते हैं कि जैसे आप इन्हें पानी में डालते हो ये लार्ज अमाउंट में हीट पैदा करते हैं। आपको शायद पता हो ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक भी होता है, यहाँ पे हीट निकलती है काफ़ी ज़्यादा। इसमें तो आप जानते हो चूने को हम पानी में पहले डाल चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा हीट निकलती है। इतनी ज़्यादा हीट रिलीज़ होती है बच्चों, इतनी ज़्यादा हीट रिलीज़ होती है कि हाइड्रोजन जो गैस निकल रही है उसी में आग लग जाती है। अब जो गैस निकल रही है हाइड्रोजन, अगर उसी में आग लग गई तो फिर आग लग जाती है। तो क्वेश्चन भी आता है कि वाई metals लाइक सोडियम और calcium catches fire in water, तो आंसर है कैल्शियम तो खैर नहीं देता, लेकिन सोडियम और पोटेशियम देते हैं, सॉरी। तो क्वेश्चन आता है, आप चाहे लिख सकते हैं why sodium catches fire in water, तो आंसर होता है sodium reacts with water vigorously to form hydrogen gas.
to form hydrogen gas, and this hydrogen gas catches fire due to exothermic process, और जिसकी वजह से metals में क्या लग जाती है, आग, जैसे कि सोडियम। लेकिन लेस रिएक्टिव मेटल या मॉडरेटली रिएक्टिव मेटल पानी में जाके ऐसे आग नहीं लगाते हैं। अब कैल्शियम आग नहीं लगा रहा है, ये बस रिएक्ट हो रहा है, और वहीं पे आयरन तो रिएक्ट भी नहीं हो रहा है लिक्विड फॉर्म में, उसको गैस की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। ठीक है जी, तो ये हमारे पास सेकेंड रिएक्शन आई। थर्ड रिएक्शन, मैं इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करने वाला, reaction of metals with acids, ये हम लोग पहले चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं। पहले से मेरा कहने का मतलब है एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में। और fourth reaction of metals with metal salts, यहाँ पे भी मैं ज़्यादा मेहनत नहीं करने वाला क्योंकि ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं। इसको तो हमने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नाम भी दिया था। तो metals जब एसिड के साथ रिएक्ट होते हैं तो हमने पढ़ा था, metals जब एसिड्स के साथ रिएक्ट होते हैं तो हमने पढ़ा था कि ये सॉल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। आप सबको पता है एक्सेप्शनल केसेस हमने पढ़ रखे हैं, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, ये लोग एसिड के साथ रिएक्ट नहीं होते हैं, है ना, ये आपको पता है। Whereas H N O three acid के साथ सब रिएक्ट होके हाइड्रोजन के बजाय वाटर बनाते हैं। तो वो एक्सेप्शनल केसेस हम लोग एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में ही पढ़ चुके हैं। लेकिन अगर यहाँ पे एक आध रिएक्शन ले लें तो मेटल जैसे कि जिंक हो गया और ये एसिड यानी H two S O four के साथ अगर रिएक्ट होगा तो जिंक सल्फेट जैसा सॉल्ट बनाएगा और हाइड्रोजन गैस जो है बाहर आ जाएगी। ऐसे ही reaction of metal with metal salt का मतलब है कोई मेटल दूसरे मेटल के सॉल्ट के साथ रिएक्ट हो रहा है, तो वहाँ पे आपको याद होगा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं इसको। तो फिर आपको चेक करना होगा कि वो ज़्यादा रिएक्टिव है या कम। तो जिंक जैसे कि कॉपर से याद करेंगे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो ये जिंक जो है वो कॉपर को हटा देगा, क्या फॉर्म कर देगा, जिंक सल्फेट, और किसको बाहर निकाल देगा, कॉपर को। तो जिंक सल्फेट फॉर्म हो जाएगा, कॉपर बाहर। ये तो पता ही है आपको यार। अब जैसे पोटेशियम है, ये रिएक्ट हुआ A L C L three के साथ, इसने ए एल को हटा दिया, खुद बैठ गया और एल्यूमिनियम बाहर। बैलेंसिंग करते रहना भैया, बैलेंसिंग करना आपका फर्ज है। तो ये जो रिएक्शन आई हमारे पास, ये आ गई रिएक्शन विद मेटल का मेटल के सॉल्ट के साथ, जिसको हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ही कहते हैं बेसिकली। तो ये हमारी हुई केमिकल प्रॉपर्टीज, जिसमें हमने पढ़ा कि रिएक्शन metals के साथ एसिड का क्या होगा और metals का इस रिएक्शन मेटल के सॉल्ट के साथ ही क्या होगा। जैसे याद करेंगे, अगर मैं ये रिएक्शन ऐसे कराता कि मैं एल्यूमिनियम को रिएक्ट करवाता के सी एल के साथ, तो क्या रिएक्शन होती? आंसर है कोई रिएक्शन ना होती, नो रिएक्शन। नो रिएक्शन क्यों? बिकॉज एल्यूमिनियम जो होता है वो पोटेशियम से कम रिएक्टिव होता है और एल्यूमिनियम पोटेशियम को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, अपनी जगह से हटा नहीं सकता है। कूल है, ओके, कोई डाउट? डन, पक्का?
ठीक है, हाँ जी। अब अगर हम लोग आगे बढ़ें, यानी कि हमारी फिफ्थ प्रॉपर्टी पे आ जाएं, लेकिन फिफ्थ प्रॉपर्टी पे आने से पहले, यानी फिफ्थ प्रॉपर्टी जो कि हमारी है basically reaction of metals with non metals, यानी अगर metals को Non-Metals के साथ रिएक्ट कराया जाए तो क्या होगा। ये प्रॉपर्टी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, आ, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी भी है दो रीज़न से, क्योंकि यहाँ पे आप दो चीज़ों के बारे में बात करने वाले हो, दो नई चीज़ों के बारे में बात करने वाले हो। एक तो है कि एक्चुअल डेफिनेशन क्या है metals और Non-Metals की। हम लोग, अगर मैं आपसे पूछूं अभी के हिसाब से metals क्या हैं, तो बच्चे अभी तक बोलते हैं कि metals वो हैं जो मेलेबल हैं, डक्टाइल हैं, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हैं, गुड कंडक्टर ऑफ हीट हैं, लेकिन एक्चुअली metals की असली डेफिनेशन क्या होती है वो हमें सीखना होगा पहले, और उसके बाद हमें लुईस डॉट स्ट्रक्चर सीखना होगा, तब हम इस प्रॉपर्टी को समझ पाएंगे कि जब एक मेटल एक नॉन मेटल के साथ रिएक्ट होगा या एक मेटल एक नॉन मेटल के सामने आएगा तो क्या होगा। तो उससे पहले हम लोग बात करेंगे कि metals क्या होते हैं। तो metals वो होते हैं which donate electrons and have positive valency. अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगा, आप समझोगे, लेकिन ऐसे एटम्स, ऐसे एलिमेंट्स जो इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करते हैं और उनकी वैलेंसी प्लस होती है, पॉजिटिव होती है, जिनके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं, अपना आउटर मोस्ट शेल भरने के लिए नाइन्थ क्लास याद करेंगे, जो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं उनको हम लोग metals बोलते हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि सोडियम 281, सोडियम के पास 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो कॉन्फ़िगरेशन वाइज 281 होता है ये, और ये अपने आप को खुश करने के लिए अपने आउटर मोस्ट में 8 इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने के लिए ये एक इलेक्ट्रॉन दे देता है, जिसकी वजह से 28 बन जाता है और ये नोबल गैस बन जाता है। तो ये एक मेटल है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है और इसकी वैलेंसी पॉजिटिव है। ऐसे अगर बात की जाए कैल्शियम, जिसके पास 2882 यानी कि टोटल 20 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये भी अपने आप को खुश करने के लिए यहाँ से 2 इलेक्ट्रॉन निकाल देगा और कैल्शियम प्लस 2 यहाँ से ये बन जाएगा और बन जाएगा 288, तो ये खुश हो जाएगा। तो ऐसे सब्सटेंस जो इलेक्ट्रॉन देते हैं और अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए वो अपनी वैलेंसी को पॉजिटिव रखते हैं, उन्हें हम लोग metals कहते हैं। और बिल्कुल इनका उल्टा आप समझ ही गए होंगे कि Non-Metals कौन होते हैं। तो Non-Metals को का मतलब है एलिमेंट्स या substances which gain electrons and have negative valency, जो इलेक्ट्रॉन्स गेन करते हैं और जिनकी वैलेंसी जो है वो नेगेटिव होती है। जैसे ये दो एग्जाम्पल तो किसके हुए, metals के। अब अगर मैं आपको यहाँ पे दो एग्जाम्पल दूं Non-Metals के, तो जैसे कि क्लोरीन है 287 होता है, ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है या ले लेती है जो भी कह लो, और ये बन जाता है 288 यानी कि सी एल माइनस। तो अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए ये एक इलेक्ट्रॉन सी एल जो है वो गेन करता है। ऐसे अगर मैं बात करूं सल्फर जो कि 16 पे आता है तो 286, ये दो इलेक्ट्रॉन लेता है अपने वैलेंसी के अकॉर्डिंग और ये सल्फर माइनस टू जो है वो बन जाता है और 288 हो जाता है। तो ऐसे लोग जो इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं उनको हम लोग Non-Metals कहते हैं और इनकी वैलेंसी नेगेटिव होती है। तो पहली बात तो आपके लिए metals और नॉन मेटल की परिभाषा जो है, डेफिनेशन जो है वो बदल जाती है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखना आपको, metals आज के बाद से, अभी तक आप भले metals की कोई भी परिभाषा देते हो लेकिन आज से metals की परिभाषा बदल जाती है और Non-Metals की परिभाषा भी बदल जाती है। आज से metals कौन जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं और Non-Metals कौन जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, गेन करते हैं। Metals की वैलेंसी प्लस होती है और Non-Metals की वैलेंसी माइनस होती है। अब यहाँ पे आगे फिर से इस रिएक्शन को आगे बढ़ने से पहले हम लोग बात करेंगे एक छोटे से और कंसेप्ट के बारे में जिसको बोलते हैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर क्या होता है? लुईस डॉट स्ट्रक्चर में इन्होंने कहा था कि लुईस एक अंकल जी का नाम है, बड़े फेमस हैं, 11th में तो ये छाए रहेंगे, तीन चार जगह आएंगे, लेकिन इन्होंने कहा था कि मतलब एक स्ट्रक्चर बनाया था जिससे कि metals और Non-Metals के बीच में रिएक्शन को समझना बहुत ईजी सा हो गया था। इन्होंने कहा जितने भी एक एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, I hope आपको पता हो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स का मतलब होता है लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, नहीं तो कहीं पे लिख लीजिएगा, लास्ट शेल में आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्हें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर के हिसाब से हमारे पास जितने भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जितने भी लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसको हम डॉट या क्रॉस की फॉर्म में दिखाएं तो उसको लुईस डॉट स्ट्रक्चर कहते हैं। जैसे सोडियम है, अब सोडियम के पास हमारे पास देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वाइज 281 इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है। तो सोडियम का लुईस डॉट स्ट्रक्चर क्या होगा, उसके पास हम एक इलेक्ट्रॉन ऐसे दिखा देंगे, है ना, इसको हम सोडियम का लुईस डॉट स्ट्रक्चर कह देंगे। जैसे सल्फर है, सल्फर के पास 16 इलेक्ट्रॉन्स टोटल होते हैं, तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 286। तो सल्फर के आसपास हम 1 2 3 4 5 6 इलेक्ट्रॉन्स ऐसे करके दिखा सकते हैं, है ना। वहीं पे अगर हम बात करें मान लेते हैं फास्फोरस की पंद्रह पे आता है तो टू एट फाइव पंद्रह इसके पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये एटॉमिक नंबर है, ये तो याद होंगे सबको। तो इसके पास एक दो तीन चार पाँच ऐसे, या आप एक दो और तीन चार पाँच ऐसे भी दिखा सकते हो। और ऐसे अगर एक आध और दिखा दूँ मैं आपको, लाइक फ्लोरीन, फ्लोरीन के पास नौ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से टू सेवन, इसके लास्ट वाले शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं। ज़रूरी नहीं हम डॉट से ही दिखाएं, हम छोटे छोटे क्रॉस से भी इस इलेक्ट्रॉन्स को दिखा सकते हैं। तो क्लोरीन के पास हमारे पास सात इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं। तो पहली बात तो इसको बोलते हैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर हमने पढ़ लिया, हमने मेटल्स और नॉन मेटल की नई परिभाषा पढ़ ली। अब हम लोग वापस आते हैं कि जब भी एक मेटल नॉन मेटल के सामने आएगा, जब भी एक मेटल एक नॉन मेटल के सामने आएगा और अगर ये रिएक्ट हुए, ज़रूरी नहीं है कि ये रिएक्ट हो, लेकिन अगर एक मेटल एक नॉन मेटल के साथ रिएक्ट होता है तो रिएक्ट होने पे ये एक आयनिक कंपाउंड फॉर्म करेंगे, ये एक आयनिक कंपाउंड फॉर्म करेंगे। आयनिक कंपाउंड क्या होता है, आई होप आपको पता हो। ये ऐसा कंपाउंड होता है जो मेटल और नॉन मेटल में इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से बनता है। आओ ज़रा एग्जाम्पल लेंगे आपको पहले, फिर चाहे आयनिक कंपाउंड की परिभाषा हम लोग लिख देंगे। पहली बात तो मेटल कौन है, ध्यान से सुनेंगे, जिनको इलेक्ट्रॉन देने हैं, और Non-Metals कौन है, जिनको इलेक्ट्रॉन लेने हैं। तब आप समझ जाओ, ये तो राम मिलाए जोड़ी हो गई, आप समझ रहे हो ना, राम मिलाए जोड़ी एक मुहावरा होता है कि भैया ये तो ऊपर से जोड़ी बन के आई है। मेटल्स को इलेक्ट्रॉन देने हैं, Non-Metals को इलेक्ट्रॉन लेने हैं, तो मेटल जब भी नॉन मेटल के सामने आएंगे ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाएगा बच्चों, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे सोडियम है, सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन है, क्यों? क्योंकि ये टू एट वन होता है। और क्लोरीन है, क्लोरीन के पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं क्योंकि ये सेवनटीन पे आता है, तो उस हिसाब से इसके पास आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब सोडियम जो है वो अपना एक, क्योंकि सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना है और क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन लेना है, तो सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देगा। अब अगर सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को देगा तो सोडियम जब जब कोई जब कोई भी एटम अपना एक इलेक्ट्रॉन देता है तो नाइन्थ में हमने पढ़ा है उस पर चार्ज क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। और Cl जो कि एक इलेक्ट्रॉन लेगा, अब अगर क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, अगर क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, वैसे ये अब हम ये इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं दिखाएंगे, खामखा कंफ्यूजन होगी, लेकिन अगर क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, अगर Cl किसी भी कारणवश एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो उस पर चार्ज क्या आ जाएगा, माइनस, है ना। क्लोरीन अगर एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है तो उस पर चार्ज क्या आ जाएगा, माइनस, और Na प्लस और Cl माइनस एक दूसरे के साथ चिपक जाएंगे और क्या फॉर्म कर लेंगे, NaCl। कितना सिंपल है देखो।
हुआ क्या, जब भी एक मेटल एक नॉन मेटल के सामने आके बैठेगा तो इनके बीच में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा। अभी मैं आयनिक कंपाउंड की परिभाषा दे रहा हूँ, लेकिन इनके बीच में एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा और उस इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर की वजह से इनके बीच में एक बॉन्ड बन जाएगा और उस बॉन्ड को हम आयनिक बॉन्ड भी बोलेंगे, अभी आगे देखेंगे। लेकिन अभी बेसिक बेसिक बात यह है कि अगर एक मेटल के सामने एक नॉन मेटल आएगा तो मेटल वो होगा जो अपना इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, वो कहेगा मैं अपना इलेक्ट्रॉन दे रहा हूँ, नॉन मेटल कहेगा मैं ले रहा हूँ। तो मेटल के इलेक्ट्रॉन देने की वजह से पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और नॉन मेटल के इलेक्ट्रॉन लेने की वजह से नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और अगर ऐसा हुआ एक पर चार्ज पॉजिटिव आ गया, एक पर चार्ज नेगेटिव आ गया, तो वो एक दूसरे से अट्रैक्ट हो जाएंगे और चिपक जाएंगे। अब इसका यहाँ तो हमने एक एग्जाम्पल पढ़ा। अब मान लो ऐसे कैल्शियम के सामने ऑक्सीजन आ गया। अब कैल्शियम को अपने दो इलेक्ट्रॉन देने हैं और ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन लेने हैं, तो कैल्शियम अपने दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे देगा, तो कैल्शियम पे चार्ज आ जाएगा प्लस टू, ऑक्सीजन पे चार्ज आ जाएगा माइनस टू। कैल्शियम ने दो इलेक्ट्रॉन दिए, ऑक्सीजन ने दो लिए, तो एज अ रिजल्ट यहाँ बन जाएगा कैल्शियम ऑक्साइड, है ना। एज अ रिजल्ट यहाँ बन जाएगा कैल्शियम ऑक्साइड। एक और अगर मैं आपको एग्जांपल करवा दूं, जैसे कि मान लो आया हमारे पास Na2O यानी कि सोडियम ऑक्साइड, सोडियम के सामने ऑक्सीजन आया। चलो ऐसा करते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको फॉर्मूला पता हो, मान लो ऐसा ही बात कर ले कि सोडियम के सामने ऑक्सीजन आ गया। अब अगर सोडियम के सामने ऑक्सीजन आया तो सोडियम के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, लेकिन ऑक्सीजन के पास आउटर मोस्ट में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये मैं कैसे निकाल रहा हूँ भाई, मुझे इनका एटॉमिक नंबर पता है, मुझे पता है ऑक्सीजन कितने पे आता है, ऑक्सीजन आठ पे आता है, तो दो छः, उसके लास्ट में छः इलेक्ट्रॉन हो गए। अब ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, लेकिन सोडियम कहता है कि भैया मैं तो एक ही इलेक्ट्रॉन दूंगा, तो ये एक इलेक्ट्रॉन दे देता है। अब सोडियम तो खुश हो गया क्योंकि इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, लेकिन ऑक्सीजन तो खुश नहीं हुआ है ना, तो यहाँ पे फिर एक और सोडियम आ सकता है और फिर वो अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देगा। अब अगर ऐसा हुआ तो सोडियम ने इलेक्ट्रॉन तो एक दिया है, लेकिन कितने सोडियम इस्तेमाल हुए, आंसर है दो, और ऑक्सीजन हमारे पास एक ही इस्तेमाल हुआ है माइनस टू, तो उस हिसाब से बन गया Na2O। तो ऐसा नहीं है कि ज़रूरी हो कि इलेक्ट्रॉन लेने वाले और देने वाले इक्वल अमाउंट में इलेक्ट्रॉन लें और दें, ऐसा हो भी सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि एक को एक देना हो, एक को दो लेने हो, तो फिर वैसे दो आ जाएंगे, तो उस हिसाब से खेला चलता रहता है। ठीक है जी। अब पहली बात तो इलेक्ट्रॉन जब भी एक मेटल के सामने एक नॉन मेटल आएगा तो इलेक्ट्रॉन लिए और दिए जाएंगे, उससे आयनिक कंपाउंड्स बनेंगे। तो यहाँ से हमारे पास आयनिक कंपाउंड्स आते हैं कि आयनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। तो कंपाउंड्स फॉर्म्ड बिटवीन या compounds formed by the transfer of electrons. ऐसे कंपाउंड जो फॉर्म होते हैं इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से। अब आप सोच रहे होगे कि सारे कंपाउंड्स तो ऐसे ही बनते होंगे इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से, तो आंसर है नहीं। आपको फोर्थ चैप्टर यानी कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में जाके पता लगेगा कि ऐसा नहीं है। एक्चुअली में इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग भी होती है, हमेशा इलेक्ट्रॉन लिए और दिए नहीं जाते हैं, कभी कभार इलेक्ट्रॉन शेयर भी होते हैं, उससे कोई और कंपाउंड बनता है, उन्हें कोवेलेंट कंपाउंड कहते हैं। लेकिन आयनिक कंपाउंड की एक परिभाषा तो ऐसी हो गई कि ऐसे कंपाउंड जिनमें इलेक्ट्रॉन लिए दिए जाते हैं उन्हें आयनिक कंपाउंड बोलते हैं। इसकी एक और परिभाषा भी है, compounds formed due to attraction between cation and anion. बात एक ही है, कैटायन और एनायन के बीच में जो अट्रैक्शन बना, ये जो कैटायन है और ये जो एनायन है, इनके बीच में जो कैटायन और एनायन के बीच में जो प्यार बना, अट्रैक्शन बना, कैटायन और एनायन के बीच में जो प्यार बना, जो अट्रैक्शन बना, उसे हम लोग आयनिक कंपाउंड जो है वो कह देते हैं। अब यहाँ पे आयनिक कंपाउंड क्या समझ में आता है, और फिर हम यहाँ पे अगर एक टॉपिक पढ़ें कि प्रॉपर्टीज ऑफ आयनिक कंपाउंड, फिर हम इस चैप्टर के एकदम नए फेज पे चलेंगे जो कि होगी extraction of metal, properties of ionic compound. अब आयनिक कंपाउंड की क्या प्रॉपर्टीज हैं, उसके बाद हम लोग चलने वाले हैं मेटलर्जी पे, ठीक है जी। प्रॉपर्टीज ऑफ आयनिक कंपाउंड, पहली प्रॉपर्टी, दुनिया में जितने भी आयनिक कंपाउंड्स हैं, अच्छा अगर आप आयनिक कंपाउंड्स को समझो तो देखा जाए तो आयनिक कंपाउंड्स जनरली सॉल्ट्स होते हैं, मतलब इनके एग्जाम्पल में सॉल्ट्स आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे आयनिक कंपाउंड्स आर सॉल्ट्स, लेकिन हाँ सारे सॉल्ट्स आर आयनिक कंपाउंड्स, समझे? सारे आयनिक कंपाउंड्स सॉल्ट्स नहीं हैं, लेकिन सारे के सारे सॉल्ट्स जो हैं वो आयनिक कंपाउंड हैं। तो पहली बात तो ये सारे के सारे क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं, यानी दुनिया में जितने भी आयनिक कंपाउंड्स होते हैं वो क्रिस्टल्स की फॉर्म में बैठे होते हैं। क्रिस्टल्स, नमक जैसे कि NaCl, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं। इनका बहुत ज़्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है। क्यों? क्योंकि इनमें एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होती है कैटायन और एनायन के बीच में। मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, due to presence of electrostatic force of attraction, क्योंकि इनमें बहुत strong electrostatic force of attraction होती है। बहुत strong electrostatic force of attraction होने की वजह से, काफ़ी strong electrostatic force of attraction होने की वजह से, क्योंकि कैटायन और एनायन के बीच में एक इलेक्ट्रोस्टैटिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स मानी जाती है, जिसकी वजह से इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। थर्ड, सॉल्यूबल इन वाटर। दुनिया के लगभग सारे आयनिक कंपाउंड्स पानी में सॉल्यूबल होते हैं, पानी में घुल जाते हैं, ठीक है जी। फोर्थ और आखिरी प्रॉपर्टी, सॉलिड स्टेट में अगर बात करें तो ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, क्योंकि इनके पास आयंस फ्री नहीं होते। इनके पास जो कैटायन और एनायन है एक दूसरे से चिपक के बैठे रहते हैं, जिसकी वजह से ये बिजली पास नहीं करवाते। लेकिन अगर हम बात करें कि ये मॉल्टन स्टेट में डाल दिया जाए, यानी इनको पिघला दिया जाए, तो पिघलाने पे क्या होता है, और या फिर इनको पानी में डाल दिया जाए, यानी कि अगर मैं इनको सॉल्यूबल इन वाटर ऐसे लिख देते हैं, इन वाटर, इन वाटर, दोनों ही केस में दे गिव आयंस, दोनों ही केस में ये आयंस दे देते हैं। जैसे NaCl है, NaCl अगर सॉलिड स्टेट में होगा तो Na को Cl ने जकड़ के रखा हुआ है, Na को Cl ने पकड़ के रखा हुआ है, तो आयंस नहीं मिल पाएंगे, आयंस नहीं मिल पाएंगे तो ये बिजली कंडक्ट नहीं कर पाएंगे। वहीं पे अगर मैं बात करूं इन्हें पिघला दो या फिर इन्हें पानी में डाल दो, तो पिघला दो या फिर पानी में डाल दो, तो ये पानी में जाने के बाद या पिघलाने के बाद आयंस देते हैं, बिजली पास कराते हैं, कंडक्शन करते हैं, जिसकी वजह से क्योंकि इनके पास आयंस आ गए जिनको हम चार्ज भी बोलते हैं, तो ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हो जाते हैं। तो या तो ये बिजली पास नहीं कराएंगे अगर ये सॉलिड स्टेट में है, लेकिन अगर आप इन्हें पिघला दो या फिर पानी में डाल दो, ये आयंस में डिसोसिएट हो जाते हैं और जिसकी वजह से ये गुड कंडक्टर ऑफ क्या बन जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी, मतलब ये गुड एक बिजली को कंडक्ट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है जी। अब हम आगे बढ़े मेटलर्जी में चाहें, मेटलर्जी से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हमें इस चैप्टर में एक टॉपिक आएगा आगे, which is corrosion, which is corrosion. कहाँ गए भैया? तो देखा जाए तो कोरोजन नाम का टॉपिक हम पहले भी पढ़ चुके हैं, अगेन पहले चैप्टर में, यानी कि केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन में, जहाँ पे हमने पढ़ा था कि मेटल के ऊपर कोई एसिड या कोई मॉइस्चर या ऑक्सीजन के अटैक की वजह से जब वो ख़राब होते हैं तो उसको हम कोरोजन कहते हैं, जिसमें सबसे अच्छा एग्जांपल है रस्टिंग ऑफ आयरन। तो हम ये पहले पढ़ चुके हैं देखा जाए तो। इसके बाद अगर हम बात करें तो रस्टिंग ऑफ आयरन के लिए हम कंडीशंस भी पढ़ चुके हैं कि मॉइस्चर और एयर होना बहुत ज़रूरी है। बस यहाँ पे हम एक छोटी सी एक्टिविटी के माध्यम से भी एनसीईआरटी की एक एक्टिविटी है जिसमें उन्होंने समझा हुआ है कि अगर हम लोग एक तीन टेस्ट ट्यूब ले लें, मैं ये एक्टिविटी आपको पहले भी समझा चुका हूँ वैसे तो, हम अगर ये तीन टेस्ट ट्यूब्स ले लें, एक टेस्ट ट्यूब में लोहे की कील डाल दें, ये आयरन की एक कील है, और इसमें हम सिलिका जेल डाल दें, ये सिलिका जेल है जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है, है ना, और ऊपर से खुला रखें। इसमें यहाँ पे हम लोग एक कील डाल दें और इसको वाटर में डाल दें, ये वाटर में डाल दें। इसको फर्स्ट मान लेते हैं, इसको सेकंड। थर्ड वाले में क्या करें, वाटर तो लें, ये कील है, यहाँ पे भी कील डालें, वाटर तो लें, लेकिन ऊपर ऑयल की एक लेयर लगा दें, ये थर्ड है। तो क्या होगा बताओ, तीनों में से कौन सी टेस्ट ट्यूब में कोरोजन होगी? याद करेंगे, आंसर है सेकंड वाले में हो जाएगी। क्यों? क्योंकि सेकंड वाली टेस्ट ट्यूब को अगर आप ध्यान से देखें तो इसके अंदर वाटर भी है और ये ऊपर से खुला भी हुआ है, तो इसके अंदर मॉइस्चर भी जाएगा और सॉरी एयर भी जाएगी। तो यहाँ से एयर भी जाएगी यानी ऑक्सीजन भी जाएगा, और यहाँ पे बहुत सारा वाटर तो है ही, तो दोनों कंडीशंस यहाँ पे मिल जाएंगी और आयरन में रस्टिंग हो जाएगी। लेकिन फर्स्ट वाली टेस्ट ट्यूब में सिलिका जेल जो कि मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है, वो सारा मॉइस्चर सोख लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, और अगर उसने मॉइस्चर सोख लिया, एब्जॉर्ब कर लिया तो कोरोजन नहीं होगी। आसपास अवेलेबिलिटी ऑफ, आसपास एयर तो बहुत है, ऑक्सीजन तो बहुत है, लेकिन मॉइस्चर नहीं है। यहाँ पे अगेन मॉइस्चर तो बहुत है, वाटर तो बहुत है, लेकिन एयर नहीं है, बिकॉज जो ऑयल है वो एयर की सप्लाई को रोक देगा, ठीक है ना। तो एक बार हम इस एक्टिविटी को लिख लेंगे जल्दी से, मैं बोलता हूँ आप वीडियो को पॉज कर करके लिख लेना। Take 3 test tubes, add 1 iron nail in each of them, add silica gel in first test tube, water in second and third test tube, and a layer of oil in third test tube. Leave 3 test tubes for approximately 48 hours. मैंने इसके ऊपर साइंस एंड फन पे एक वीडियो डाल रखी है शॉर्ट फॉर्म में, ये मैंने क्लास के अंदर करवाया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। आप rusting of iron Ashu sir ऐसे करके यूट्यूब पर सर्च कर लेना, मिल जाएगी आपको, ठीक है। Leave the test tubes for 48 hours. You will observe that rusting of iron will take place in second test tube, whereas no rusting will take place in first and very less amount of rusting will take place in third. This is because of the presence of both moisture and air in second test tube, which represents that moisture and air both are required for the rusting of iron. ये आपको लिख लेना, इसके आसपास वीडियो को पॉज कर करके लिख लेना, ठीक है जी।
इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आता है कि प्रिवेंशन फ्रॉम कोरोजन, यानी कोरोजन से हम कैसे बच सकते हैं, कोरोजन से कैसे बचाया जा सकता है। तो अगेन ये सारे प्रोसेस आपको पता है सिवाय लास्ट के जो कि इस चैप्टर में नया है, और वह है एलॉयज़ फॉर्म कर दो। एलॉयज़ फॉर्म कर दो का मतलब इससे पहले वाले सारे हम लोग पढ़ चुके हैं, paint, oil, grease, electroplating, galvanisation मतलब जिंक की लेयर लगा दो, एनोडाइजिंग। लेकिन यहाँ पे एक नया प्रोसेस आ रहा है जिसका नाम है मेकिंग एलॉयज़। एलॉयज़ बनाने का मतलब क्या होता है कि metals को किसी दूसरे मेटल के साथ मिक्स कर दो और उनका होमोजीनियस मिक्सचर बना दो। एलॉयज़ का मतलब हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है। एलॉयज़ का मतलब होता है होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर metals या फिर Non-metals, कभी कभार इसे हम लोग एलॉय बोलते हैं। जैसे कि जो ब्रास है वो कॉपर और जिंक का जो है वो एलॉय होता है। जैसे ब्रॉन्ज जो है वो कॉपर और टिन का जो है वो एलॉय होता है। जैसे सोल्डर जो है वो पीबी और यानी लेड और टिन का एलॉय होता है। एमलगम मरकरी के साथ कोई भी और मेटल डाल दो तो वो एक एलॉय बनाता है। तो एलॉय क्या होते हैं, जब दो metals और Non-metals को एक दूसरे के साथ होमोजीनियसली पिघला के मिक्स कर दिया जाए उन्हें एलॉय कहते हैं। एलॉय बनाने का एक मेन कारण क्या है कि एलॉय से हमारी रस्टिंग जो है वो नहीं होती है, हमारी रस्टिंग ऑफ आयरन जो है या कोरोजन ऑफ आयरन जो है प्रिवेंट हो जाती है। ठीक है जी, तो ये टॉपिक तो पुराना ही थे, लेकिन अब इस चैप्टर में जो एक इंपॉर्टेंट फेज बचता है जो कि ज़्यादा बड़ा नहीं है, पंद्रह मिनट का काम बस हमारा रह गया है और पंद्रह बीस मिनट का काम और रह गया है, और वो है बच्चों हमारा, आप कह सकते हैं कि कहाँ गया, हाँ, और वो है बच्चों हमारे पास मेटलर्जी। अब मेटलर्जी क्या होता है, आप सबको शायद पता हो कि हमारे धरती पे, हमारे, हमारे अर्थ में कुछ मिनरल्स होते हैं, है ना। मिनरल्स क्या होते हैं भाई, मिनरल्स क्या होते हैं? तो नेचुरल कंपाउंड्स कंटेनिंग metals, ऐसे कंपाउंड्स जिनमें metals जो हैं वो बैठे होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, मिनरल्स। लेकिन वो नेचर से मिले, है ना। ऐसे कंपाउंड जिनमें मेटल हो और वो नेचर से मिले उन्हें हम मिनरल्स कहते हैं। और मिनरल्स के फिर भाई आते हैं ओर्स। ओर्स क्या होते हैं? ऐसे minerals, minerals from which, minerals from which it is easy to extract metal with maximum profit, यानी कि मिनिमम पैसा लगा के। देखो मिनरल्स का मतलब क्या है, मिनरल्स ऐसे नेचुरल कंपाउंड्स हैं जो नेचर में मिले लेकिन उनके अंदर मेटल बैठा हो। अब ऐसे तो बहुत सारे कंपाउंड हो सकते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लो NaCl भी है और मान लो Na two C O three भी। अब ये दोनों ही मान लो नेचर में आपको मिलते हैं और दोनों में ही सोडियम है, तो ये दोनों ही मिनरल्स हो गए, है ना। लेकिन मान लेते हैं कि सोडियम क्लोराइड से मेटल को एक्सट्रैक्ट करना इजी भी है और आपका पैसा भी कम लगता है, तो आपका प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है। तो ऐसे मिनरल्स को हम ओर्स कह देते हैं ना। तो मिनरल्स एक मेटल के बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन एक मेटल के ओर एक या दो ही होते हैं जिनसे मेटल निकालना बहुत प्रॉफिटेबल या बहुत कन्वीनियंट होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको शायद पता हो, ये हमने एसएसटी में पढ़ रखा होगा आप लोगों ने, जैसे कि सोडियम का जो ओर होता है वो रॉक सॉल्ट कहलाया जाता है, जो कि NaCl होता है, शायद नाम सुना हो। जैसे एल्यूमिनियम का जो ओर होता है वो बॉक्साइट कहलाया जाता है, जिसका फॉर्मूला A L two O three होता है। ऐसे ही जिंक का जो ओर है वो जिंक ब्लेंड कहलाया जाता है, जैसे कि ZnS है। तो ये ओर्स होते हैं जिनसे मेटल को हम निकालें तो बहुत प्रॉफिटेबली और बहुत कन्वीनियंटली वो निकल जाए, ठीक है। अब मेटलर्जी यानी कि मेटल को नेचर में से निकाल के आपके सामने प्योर फॉर्म में रख देना, इसके तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है कंसंट्रेशन ऑफ ओर, जिसमें हम ओर की सफाई करते हैं। अब ओर की सफाई क्यों करेंगे भाई? यार जब आप ओर को नेचर से निकालोगे तो वो कुछ गंदगी वाला होगा। जब आप नेचर से निकालोगे किसी ओर को तो वो गंदा होगा। अब अगर वो गंदा होगा तो जो नेचर से ओर निकाला गया है, उस नेचर में जो ओर आपको मिला है उस ओर के साथ कुछ इम्प्योरिटीज बैठी होंगी। तो पहली बात तो उन इम्प्योरिटीज को मेटलर्जी की भाषा में एक नया नाम भी दिया जाता है, जिनको गैंग पार्टिकल कहा जाता है। स्पेलिंग इनकी G A N G U E होती है, गैंग पार्टिकल इन्हें कहा जाता है। तो पहले स्टेप में सबसे पहले हम ओर की सफाई करेंगे, ओर में से उन इम्प्योरिटीज को, उन गंदगियों को हटा देंगे। अब उसके लिए बहुत अलग अलग प्रोसेस है, और अच्छी बात यह है कि टेंथ क्लास में हमें यह प्रोसेस नहीं पढ़ने हैं, मतलब है ही नहीं।
हमारे सिलेबस में ऐसे प्रोसेस है नहीं, लेकिन ये कॉमन सेंस की बात है। हर एक ओर में एक अलग प्रकार की गंदगी होती है, हर एक ओर जो होता है इसमें एक अलग प्रकार की गंदगी होती है, हर ओर एक अलग प्रकार की इम्प्योरिटी अपने अंदर लेके बैठा होता है। और अगर हर एक ओर अपने अंदर एक इम्प्योरिटी, एक गंदगी लेके बैठा हुआ है, तो हर एक ओर को निकालने के लिए, उसमें से इम्प्योरिटी निकालने के लिए अलग प्रोसेस है। किसी में इम्प्योरिटी निकाली जा रही है किसी और तरीके से, तो किसी में निकाली जा रही है इम्प्योरिटी किसी और तरीके से। कॉमन सेंस, आप अपने घर की सफाई, अपने शरीर की सफाई और अपने कपड़ों की सफाई सेम तरीके से तो नहीं करते हो। आपके शरीर की सफाई अलग तरीके से होती है, आपके कपड़े की सफाई अलग तरीके से होती है और आपके बर्तनों की सफाई अलग तरीके से होती है। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम बात करें तो हमारे जो गैंग पार्टिकल्स हैं उनकी भी जो सफाई है, उनकी भी सफाई अलग अलग तरीके से होती है। हर एक गैंग पार्टिकल को हटाने का तरीका, इम्प्योरिटीज़ को हटाने का तरीका, गैंग पार्टिकल्स को हटाने का तरीका डिफरेंट है, जो कि हमें नहीं पढ़ना। लेकिन इस प्रोसेस का नाम क्या है? इसका नाम है concentration of ore. So in this method impurities along with ores which are known as gangue particles are removed, which increases the concentration of ore. इससे ओर साफ हो जाएगा और कंसंट्रेशन उसकी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। फिर एक नोट का पॉइंट भी लिखा हुआ है, method of concentration of ore depends on nature of ore और नेचर ऑफ गैंग पार्टिकल। लेकिन जो मेन पॉइंट आता है which is second and this is extraction of metals, यानी अब आपका मेन पॉइंट आता है कि आपको metals को एक्सट्रैक्ट करना, मतलब मेटल को बाहर निकालने ला है अपने ओर में से, जिसको अभी हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और फिर आएगा रिफाइनिंग ऑफ मेटल, यानी मेटल की साफ सफाई कर देंगे, जो कि ज़्यादा बड़ा लंबा बड़ा काम नहीं है। लेकिन पहले आ रहा है एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल। अब ध्यान रखें, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल का मतलब है आपको अपने ओर में से मेटल को निकाल लेना है। अब ओर में से मेटल को अगर आपको निकालना है तो ये बात आपको ध्यान रखनी होगी कि metals को हमने तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। हाईली रिएक्टिव metals जैसे कि potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium. Moderately reactive metal जो कि ठीक ठाक हैं like iron, zinc, lead, copper, aluminium दोनों में ही आ जाता है, दोनों से निकाल सकते हैं। और लेस रिएक्टिव मेटल यानी कि मरकरी, कॉपर और सिल्वर। तो इन लोगों को हमें एक्सट्रैक्ट करना हो तो हाईली रिएक्टिव metals को एक्सट्रैक्ट करने का तरीका अलग है, मॉडरेटली रिएक्टिव metals को एक्सट्रैक्ट करने का तरीका अलग है और लेस रिएक्टिव metals को एक्सट्रैक्ट करने का तरीका बिल्कुल अलग है। इनके अलग अलग तरीके हैं, सबको अलग अलग करने के अपने डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं। आपको मतलब कि तीन तरीके पढ़ने हैं metals को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। हाईली के लिए अलग है, मॉडरेटली के लिए अलग है और लेस रिएक्टिव के लिए अलग है। आओ ज़रा इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हाईली रिएक्टिव के बारे में।
हाईली रिएक्टिव मेटल, मैं आपको आज हाईली रिएक्टिव मेटल हो गया या लेस रिएक्टिव मेटल हो गया या मॉडरेटली रिएक्टिव मेटल हो गया, इनके आपको मैं फ्लो चार्ट दूंगा आज। लेकिन जब हम अभी, क्योंकि अभी हम वन शॉट कर रहे हैं, लेकिन जब हम इस चैप्टर में इनके क्वेश्चन आंसर्स कर रहे होंगे तब हम लोग इनके, जिसके ऊपर हम एक लेक्चर और ले आएंगे, आप उसकी टेंशन मत लो। हम एक लेक्चर चाहे अगला ही लेक्चर ले आएंगे, उसकी आप टेंशन मत लो। मैं अगला लेक्चर डाल दूंगा जहाँ पे हम मेटल्स एंड नॉन मेटल के क्वेश्चन आंसर्स डाल देंगे, वहाँ पे हम इनके क्वेश्चंस भी कर लेंगे। हो सकता है फ्लो चार्ट पढ़ के आपको थोड़ा अजीब सा लगे, थोड़ा ऑड सा लगे कि ये क्या हो रहा है, लेकिन जब आप उसके ऊपर क्वेश्चंस करोगे ना तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जैसे हाईली रिएक्टिव मेटल में क्या स्टेप्स हैं, जैसे पहला स्टेप है, step one, melt the ore, आपको ओर को पिघलाना है। Step two, pass electricity, pass electricity and collect metal at cathode. तो सबसे पहली बात तो आपको क्या करना है, आपको अपने ओर को पिघला लेना है। मान लो NaCl को आपने पिघला दिया, रफ रफ मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो आपने NaCl को पिघला दिया, तो NaCl को पिघला के आपको Na प्लस और Cl माइनस मिलेगा। फिर आपको उसके अंदर बिजली पास करा देनी है। बिजली पास कराने पे क्या होगा, कैथोड पे चार्ज क्या होता है, बिजली पास कराने पे क्या होगा, मान लो आपने NaCl को पिघलाया, तो NaCl को पिघलाने पे इस कंटेनर के अंदर आपका Na प्लस घूम रहा है और Cl माइनस घूम रहा है। मैंने आपको ही बताया था कंपाउंड्स को पिघला देंगे। तो मान लो ये हमारे पास हमने क्या किया, एक सेटअप लिया और एक सेटअप के अंदर हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड्स कनेक्ट कर दिए। अब मैं अगर इसके अंदर बिजली पास कराऊंगा तो बिजली पास करने पे क्या होगा, इसमें जो Na प्लस है हमारे पास, इसमें जो हमारे पास Na प्लस है ये जाके चिपक जाएगा इस रॉड पे, और Cl माइनस जो है वो जाके चिपक जाएगा इस रॉड पे। Na प्लस जाके चिपक जा-, अच्छा सॉरी मैंने यहाँ पे पॉजिटिव बनाया, यहाँ पे नेगेटिव बनाया। तो इस हिसाब से अगर बात करें तो Na प्लस जो है वो जाके चिपकेगा इस रॉड पे और Cl माइनस जो है वो जाके चिपक जाएगा इस रॉड पे, क्योंकि Na पे चार्ज क्या होता है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, हम इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन बहुत बेसिक बात है। NaCl जो कि हाईली रिएक्टिव मेटल का एक और है, उसको आपको पिघलाना है और पिघलाने के बाद बिजली पास करानी है, बस ये दो स्टेप होते हैं। पिघला दोगे तो Na प्लस अलग, Cl माइनस अलग, बिजली पास करा दोगे तो Na प्लस जो है वो जाके चिपक जाएगा किस पे, एक रॉड पे, और Cl माइनस जो है वो जाके चिपक जाएगा दूसरी रॉड पे।
इस प्रकार से जो बेसिकली ये काम चलेगा। और Na प्लस जब एक रॉड पर जाके चिपक जाएगा तो वहां पे आपको Na मिलना लग जाएगा, सोडियम, और यहाँ पे क्लोरीन गैस इकट्ठी हो जाएगी, ठीक है ना। वो हम लोग ये देखने को मिलेगा। तो एक रॉड पे आपको सोडियम जाके मिल जाएगा, एक पे क्लोरीन गैस, और आप उनको अलग अलग कर सकते हो। ये स्टेप्स हैं अभी। अब अगर बात करें मॉडरेटली रिएक्टिव में, तो मॉडरेटली रिएक्टिव की अगर बात की जाए, या, यानी कि ऐसे मेटल जो बहुत ज़्यादा भी रिएक्टिव ना हो और बहुत कम भी रिएक्टिव ना हो, उनमें क्या क्या स्टेप्स हैं। सबसे पहले मैं इसको फ्लो चार्ट से समझाऊंगा कि आपके पास जो ओर है वो ऑक्साइड फॉर्म में अगर हुआ तो मज़ा आएगा, यानी आपका जो ओर है वो ऑक्साइड फॉर्म में होना चाहिए। अगर वो पहले से ही ऑक्साइड फॉर्म में है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो सल्फाइड फॉर्म में है या फिर वो कार्बोनेट फॉर्म में है तो आपको उसे ऑक्साइड की फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। सल्फाइड को ऑक्साइड की फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। पहली बात तो और या तो किस फॉर्म में होना चाहिए, ऑक्साइड फॉर्म में ही होना चाहिए। अगर वो ऑक्साइड फॉर्म में ही है तो बढ़िया हो गया, लेकिन अगर वो ऑक्साइड फॉर्म में नहीं है तो या तो वो होगा सल्फाइड की फॉर्म में या तो वो होगा कार्बोनेट की फॉर्म में। अगर वो सल्फाइड फॉर्म में है तो आपको उसे ऑक्साइड में कन्वर्ट करना होगा, और इस प्रोसेस को हम लोग रोस्टिंग कहेंगे। अभी मैं समझाऊंगा अभी ये क्या होता है, या समझ लेते हैं आओ। रोस्टिंग का मतलब होता है किसी भी सल्फाइड को या सल्फेट को ऑक्साइड में कन्वर्ट करना by heating in the presence of oxygen. जैसे मान लो आपके पास एक जिंक सल्फाइड है और आप उसे हीट करो in the presence of oxygen तो वो जिंक ऑक्साइड बना देगा, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी। लेकिन जब हम किसी सल्फाइड को हीट करते हैं in the presence of oxygen तो वो ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। This process is called roasting. ये वो कैरी मिनाटी वाला रोस्टिंग नहीं है, ध्यान रखना, ये दूसरा रोस्टिंग है। तो रोस्टिंग का मतलब है सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर देना है, और अगर वो कार्बोनेट की फॉर्म में है तो भी आपको उसे ऑक्साइड में कन्वर्ट करना होगा, और इस प्रोसेस को कैल्सिनेशन कहते हैं। ऐसा इसलिए करते हैं बिकॉज ऑक्साइड से मेटल निकालना बहुत इजी, बहुत कन्वीनियंट होता है, इसलिए उसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं। अब कैल्सिनेशन क्या होता है, तो कार्बोनेट्स को हम ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं, हीट करते हैं, बस इस बार प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन के बजाय एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन होती है। मान लो आपके पास Z N C O three है, तो आपको बस इसे हीट करना है और ऑक्सीजन नहीं होनी चाहिए, तो आपको ZnO मिलेगा, प्लस में कार्बन मोनोऑक्साइड बाहर आ जाएगी। तो अगेन आपने कार्बोनेट को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर दिया, तो कार्बोनेट को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने को भी बोलते हैं कैल्सिनेशन। अब यहाँ पे जैसे आपके पास ऑक्साइड आ जाएगा उसके बाद आप इसकी कर दोगे रिडक्शन। मेटल में से मेटल का ऑक्साइड आ गया, ऑक्सीजन को अलग कर देंगे रिडक्शन करके। रिडक्शन कैसे करेंगे, एडिंग कार्बन डालेंगे और हीट करेंगे, हीट करेंगे और कार्बन डालेंगे, उससे क्या होगा, मेटल से ऑक्सीजन निकल जाएगा और हमें हमारा मेटल, चाहे वो जिंक हो चाहे वो कॉपर हो, कोई भी मेटल हो, हमें हमारा मेटल जो है वो बाहर मिल जाएगा। ये हुआ मॉडरेटली रिएक्टिव के लिए। अब यही काम अगर मैं बात करूं तो लेस रिएक्टिव के लिए भी है, लेकिन लेस रिएक्टिव में बस एक छोटा सा बदलाव है। क्या? सबसे पहली बात तो आपके पास आपका ओर है और ये ओर जो है वो ऑक्साइड फॉर्म में फिर से होना चाहिए, लेकिन अगेन अगर ये ऑक्साइड फॉर्म में नहीं है तो या तो ये सल्फाइड फॉर्म में होगा और आप इसे कन्वर्ट कर दोगे ऑक्साइड में by the process of roasting. और अगर ये किस फॉर्म में हुआ बच्चों, और अगर ये किस फॉर्म में हुआ, कार्बोनेट फॉर्म में हुआ, तो कार्बोनेट को हम किस फॉर्म में कन्वर्ट, कार्बोनेट को हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे, ऑक्साइड में, जिससे हम लोग बोलते हैं कैल्सिनेशन। कार्बोनेट को हम लोग कन्वर्ट कर देंगे ऑक्साइड में, जिसे क्या कहा जाएगा, कैल्सिनेशन। ठीक है जी। अब अगर ऑक्साइड को हम वापस से ऑक्साइड में पहुंच गए, यहां तक तो आप देख सकते हो प्रोसेस बिल्कुल सेम है, सल्फाइड है तो ऑक्साइड में कन्वर्ट करो, कार्बोनेट है तो ऑक्साइड में कन्वर्ट करो। और अगर हम ऐसे समझें तो भाई यहाँ पे भी वही है, यहाँ तो सेम है, बस यहाँ पे बदलाव आएगा। यहाँ क्या बदलाव है कि आपको इसकी रिडक्शन करनी है, बस फर्क ये है कि इसकी रिडक्शन करने के लिए आपको मेटल तो मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे रिडक्शन करने के लिए आपने इसके अंदर कार्बन डाला था और हीट किया था, यहाँ पे आपको सिर्फ हीट करना है, बाय हीटिंग ओनली, आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हीट करना है। तो आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा बदलाव आपके पास बस आया है, और वो छोटा सा बदलाव ये है कि आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हीट करना है, रिडक्शन करने के लिए सिर्फ हीट करना है, मेटल आपको बाहर मिल जाएगा, कार्बन डालने की जरूरत नहीं है। कूल है, ओके यार, बात समझ में आ गई। अब इसका कैसे प्लान बनेगा, क्या बनेगा, वो हम क्वेश्चंस की फॉर्म में देख लेंगे। जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे है भी, देखो कह रहे हैं एच जी एस में से हम कैसे मेटल को अलग करें, ये तो लेस रिएक्टिव है। तो स्टेप वन क्या है, पहली बात तो ये सल्फाइड है, तो सल्फाइड की हम रोस्टिंग करेंगे, इसको हीट करेंगे in the presence of oxygen, silver oxide बाहर आ जाएगा। ये तो पहला स्टेप हुआ। पहला स्टेप क्या है भाई, लेस रिएक्टिव है ना, पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप है आप सल्फाइड से ऑक्साइड जाओगे, उसके बाद आपको ऑक्साइड मिल गया, आपको सिर्फ हीट करना है, आपका मेटल बाहर आ जाएगा अगर वो लेस रिएक्टिव है। तो सेकेंड स्टेप में आपको सिर्फ हीट करना है, हीट को हम ट्रायंगल से डेल्टा से भी दिखाते हैं, तो आपको आपका मेटल बाहर मिल जाएगा और मेटल एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। बात समझ में आई? तो this is basically known as एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल। तो एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल के अलग अलग तरीके हमारे पास होते हैं। अब इस चैप्टर का फाइनली आखिरी टॉपिक जिसको हम थर्माइट, अच्छा ये तो बीच में टॉपिक आ गया, थर्माइट रिएक्शन कुछ भी नहीं है। अगर मैं आयरन ऑक्साइड को एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करता हूँ तो आयरन बनता है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनता है, लेकिन इस प्रोसेस में इतनी ज़्यादा हीट निकलती है, आपको अंदाज़ा भी नहीं है, इतनी ज़्यादा हीट निकलती है कि ये जो मेटल है, ये मेटल जो यहाँ पे आयरन फॉर्म हुआ है पिघलने लग जाता है। आप इमेजिन करो F E two O three plus aluminium, यानी कि आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ये इतने ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, इतने ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं कि आप मतलब एक्चुअली ये रिएक्टिव नहीं होते हैं। एल्यूमिनियम की रिएक्शन आयरन ऑक्साइड के साथ इतनी ज़्यादा विगरस एक्सोथर्मिक होती है कि इतनी ज़्यादा हीट पैदा करता है कि जो आयरन यहाँ पे फॉर्म होता है वो मेल्ट हो जाता है। और आयरन मेल्ट होने की वजह से इसको पहले के ज़माने में रेलवे ट्रैक्स को वेल्ड करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था, अब इसका इस्तेमाल नहीं होता है। आप सोचो, इमेजिन करो एक रिएक्शन जो इतनी ज़्यादा हीट निकाल रही है कि आयरन मेल्ट हो जा रहा है। आप एक बार यूट्यूब पर सर्च कर लेना, यहाँ मैं डाल नहीं सकता, कॉपीराइट आ जाएगा, लेकिन अगर आप एक बार सर्च कर लोगे तो आई थर्माइट रिएक्शन, तो आयरन ऑक्साइड एल्यूमिनियम के साथ जब रिएक्ट होता है तो इतनी ज़्यादा हीट निकालता है, ऐसा नहीं कि छोटी मोटी हीट निकल गई, इतनी हीट निकलती है कि आयरन मेल्ट हो जाता है। इमेजिन करो आयरन मेल्ट हो जाता है। तो ये बहुत बड़ी एक बात है कि इतनी इतनी ज़्यादा हीट निकलती है इस रिएक्शन में कि आयरन मेल्ट हो जाता है, और उस मेल्ट आयरन को हम रेलवे ट्रैक्स को वेल्ड करने के लिए भी इस्तेमाल करते थे। ठीक है जी, तो दो मिनट का काम और रह गया है, चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा, वो है रिफाइनिंग ऑफ metals. अब रिफाइनिंग ऑफ metals क्या होता है? जब कोई मेटल हम लोग बनाते हैं, जब हम कोई मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो प्यूरिफाई नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ गंदगी होती है ना। अब उस गंदगी को हमें हटाना है। देखो metals, आपने पहले ओर को साफ किया, फिर मेटल को एक्सट्रैक्ट किया, बट फिर भी कुछ ना कुछ गंदगी जो है वो मेटल की वहाँ पे, मेटल के अंदर कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज, कुछ ना कुछ गंदगी वहाँ पे रह गई होंगी, तो उस गंदगी को हटाना है। The the process of refining of metal basically अलग अलग तरीके से होता है बेसिकली अगेन। और यहाँ पे जो सबसे कॉमन है वो है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। इसमें क्या होता है, आपके पास एक कंटेनर होता है और इस कंटेनर के अंदर मान लो आपको कॉपर को प्यूरिफाई करना है, लेट अस सपोज। दोबारा समझेंगे, पहला स्टेप हो गया है, आपने ओर की सफाई करी, उसके बाद मेटल निकाला, अब जो मेटल निकल गया उसकी सफाई कर रहे हो आप, जिसमें थोड़ी बहुत गंदगी आ गई होंगी। तो प्रोसेस क्या है, मान लो कॉपर को आपको साफ करना है, तो सबसे पहले बात तो आप कॉपर का ही कोई इलेक्ट्रोलाइट लोगे, कॉपर का ही कोई इलेक्ट्रोलाइट लोगे। उसके बाद इंपॉर्टेंट बात क्या है, आप एक प्योर कॉपर लोगे, प्योर कॉपर खरीद के लाओगे मार्केट से, जिसको आप कैथोड के साथ कनेक्ट कर दोगे, कैथोड के साथ, और एनोड यानी पॉजिटिव के साथ आप प्योर इम्प्योर कॉपर को कनेक्ट कर दोगे, जिसको आपको प्यूरिफाई करना है, जिसको आपने एक्सट्रैक्ट किया जो कि इम्प्योर होगा, आपको उस इम्प्योर कॉपर को प्यूरिफाई करना है। अब क्या होगा, जैसे ही आप इस स्विच को ऑन करोगे, आपको सबको पता है पॉजिटिव है और मेटल पे भी पॉजिटिव होता है, तो यहाँ से कॉपर के आयंस टूटेंगे और इधर जाके इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगे, इधर जाके इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि कॉपर जो है यानी मेटल जो है वो एनोड से कैथोड की तरफ भागता है। लेकिन इसमें जो इम्प्योरिटीज होंगी, जो गंदगियां होंगी, वो गंदगियां जो इसके अंदर बैठी होंगी वो उन पे तो कोई चार्ज नहीं होगा, वो तो यहाँ नहीं जाएंगी। और एज अ रिजल्ट जैसे जैसे कॉपर टूटता रहेगा ये गंदगी नीचे बैठती रहेगी, और इस गंदगी को एनोड मड कहते हैं क्योंकि एनोड के नीचे बैठ गई। और एक ऐसा लेवल आएगा कि ये सारा मेटल वहां जाके चिपक जाएगा और प्योर हो जाएगा। This is known as electrolytic refining. Metal pure हो गया। बस ध्यान रखना है, इम्प्योर मेटल को जोड़ना है आपको आ, हमेशा एनोड पे, प्योर मेटल को जोड़ना है हमेशा कैथोड पे, और सेम मेटल का आपको इलेक्ट्रोलाइट लेना है। और फाइनली बच्चों, हमारा जो चैप्टर है वो यहाँ पे समाप्त होता है, वन शॉट समाप्त होता है। और इस चैप्टर के ऊपर, इस चैप्टर को और थोड़ा समझने के लिए, अभी आपके एग्जाम से तो हम वन शॉट ले आए, इस चैप्टर को थोड़ा और समझने के लिए हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लेके आएंगे जल्द ही आपके लिए, जहाँ पे हम इस चैप्टर के क्वेश्चंस को समझेंगे। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन हम लोग एनसीईआरटी के लेंगे ताकि आप चैप्टर की और डेप्थ पे जा पाएँ, और पिछले साल आए हुए सवाल भी लेंगे। और लेकिन चैप्टर ख़त्म होता है और अब तो सुबह भी होने वाली है <laughs> अब मैं क्या ही सोऊंगा, ठीक है। चलो बच्चों, मिलते हैं जल्द ही अगले लेक्चर के लिए, लेकिन ये वन शॉट सिर्फ और सिर्फ आपकी डिमांड पे, और क्योंकि आप हैं तो हम हैं। Thank you so much, thank you, thank you.